Hello everyone, guys, my name is Vinit Kakriya and I am your quant teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW. So दोस्तों आज हम मिल रहे हैं अपने foundation batch quant one arithmetic session जो हमारा चल रहा है उसके लेक्चर नंबर टेन पे। और हाल ही में हमने लेक्चर नंबर नाइन यानी परसेंटेज फिनिश किया था। पहले तो मैं बता दूं उसमें मैंने दो होमवर्क दिए थे जहां पर पहला आंसर 7200 बिल्कुल करेक्ट आया है, आप में से काफ़ी लोगों ने कमेंट किया है, और दूसरा आंसर 44% का इंक्रीज, बिल्कुल सही गाइस। तो काफ़ी स्टूडेंट जैसे कि श्रुति जायसवाल, कमलेश जैन, सत्यम कुमार, श्रेया श्रीवास्तव, बिल्कुल और भी काफ़ी स्टूडेंट्स है। तो कीप इट अप गाइज, ऐसे ही होमवर्क का आंसर देते रहो, हम देखते हैं, डोंट वरी। और यहाँ पर आपका अब आने वाले सेशंस में मैं नाम भी मेंशन करते रहूंगा, है ना, तो करेक्ट आंसर देते रहो। तो यस 44% का इंक्रीज ये था होमवर्क नंबर टू का आंसर, और होमवर्क नंबर वन का आंसर था 7200। सुपर्ब गाइस। नाउ बिना किसी देरी के लेक्चर नंबर टेन जो कि arithmetic फैमिली का अगेन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, Profit Loss Discount, जिसमें आप mark price, selling price, cost price, इन सब बातों को समझोगे और डे टू डे लाइफ का रोजमर्रा की जिंदगी में यूज होने वाला कंसेप्ट है ये। तो आई डोंट थिंक कि यहाँ आपको कोई टफ चीजें जाएगी, बस क्वेश्चन की अगेन वही है, arithmetic is all about word based questions. तो क्वेश्चन की लैंग्वेज समझना है और फटाफट अपने सारे कंसेप्ट tricks उस पर अप्लाई करनी है, है ना। तो गाइज बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं profit loss and discount topic में, जिसमें हम पहले तो concept and questions based on profit and loss देखेंगे सिर्फ, जिसमें हम selling price, cost price को भी समझेंगे। Then concept and question based on discount, जहां पर आपको मार्क प्राइस को समझना ही होगा, क्योंकि discount अगर पिक्चर में आया है तो discount अप्लाई किस पे होता है, एमआरपी पे, यानी मार्क प्राइस पे। तो वो चीज़ हम समझेंगे। तो पहले कुछ concept and question profit loss related, concept और क्वेश्चन discount रिलेटेड, एंड फिर जनरल प्रैक्टिस क्वेश्चन हम करने वाले हैं, ठीक है। तो गाइज लेट्स स्टार्ट, शुरुआत करते हैं। तो concept of profit percent loss percent, यार वैसे तो बहुत मैंने जैसे कहा रोजमर्रा की जिंदगी में यूज होने वाला टॉपिक है, है ना, कि Profit क्या होता है, लॉस क्या होता है। बच्चा भी बता देगा कि अगर मैंने कुछ एटी रुपीज़ की कोई चीज़ लाई है और सौ रुपये में बेचा है, मतलब मैं प्रॉफिटेबल डील में हूँ। मैंने एटी रुपीज़ की लाई और साठ रुपये में बेचना पड़ा तो मैं लॉस मेकिंग डील में हूँ, है ना। तो सिंपल वही सारी चीज़ें हैं दोस्तों, अब उसी को हम अच्छी से समझते हैं। तो एक चीज़ तो आपको समझ गई कि मान लो सीपी मतलब क्या होता है, cost price. सीपी मतलब होता है cost price एंड एसपी मतलब होता है selling price. तो इन बातों का मतलब इस लॉन्ग फॉर्म भी समझो, बाकी मतलब तो आप लोगों को पता ही है, फिर भी मैं वापस बताऊंगा। तो अगर मान लो जो भी चीज मैं लाता हूँ, परचेस करता हूँ, उस प्राइस को मैं cost price बोलूंगा, और वही चीज को जब मैं बेचता हूँ और मुझे जो पैसा मिलता है उसको मैं selling price बोलूंगा, है ना। जैसे कि मान लो ये पेन है जो कि मैंने साठ रुपए का लाया, बिल्कुल नहीं है, सोचना भी मत कि साठ रुपए का मिलता है, काफी महंगा है, बट एनीवेज मान लो साठ रुपए का लाया और उसको मैंने बेच दिया अस्सी रुपए में, ठीक है। तो बताओ मेरा Profit, पहली बात तो Profit हुआ। वेन एवर selling price, बच्चे जैसी बात है लेकिन सुनना जरूरी है, whenever selling price is greater than cost price, ये हमेशा Profit वाली डील होती है।
ऑलवेज रिमेंबर कि selling price अगर cost price से बड़ी है, यानी कि हमने जिस प्राइस में लाया था उससे ज़्यादा दाम में बेचा है, तो हम Profit मेकिंग डील में है, है ना। तो 60 में लाया था, 80 में बेचा, हम Profit में, यहाँ पे लॉस का कोई सीन ही नहीं। और profit is equal to what, selling price minus cost price. Profit का फॉर्मूला ये बन जाता है selling price minus cost price. आप इसी को ऐसा भी कर सकते हो, selling price is equal to ये माइनस cost price इधर आके प्लस हो गया, ये माइनस cost price जो उधर था इधर आके क्या हो गया गाइस, प्लस हो गया। तो cost price plus profit is selling price, है ना। अगेन अगर मान लो मैं एक आइटम ला रहा हूँ 60 रुपए का, लेकिन उसको मैं 80 छोड़ो 70 छोड़ो 60 में भी बेच नहीं पा रहा हूँ, आउटडेटेड हो गया है, अब कोई लेने के लिए रेडी नहीं, फाइनली कोई 50 में मेरे को कस्टमर मिला, मैंने दे दिया। अब यहाँ पे आपको क्या सीन दिख रहा है, selling price greater than cost price यानी Profit, बट यहाँ पे क्या हो रहा है, selling price is less than cost price, तो ये होता है लॉस मेकिंग डील। तो यहाँ लॉस का फॉर्मूला क्या बन जाता है, loss is equal to CP minus SP, profit is equal to what, SP minus CP, या फिर वही माइनस सीपी इधर आ गया तो CP plus profit is SP, लेकिन लॉस इज इक्वल टू उल्टा सीपी माइनस एसपी, बराबर। तो यहाँ पे कितने का Profit हुआ आपको, 20 का, 80 माइनस 60, यहाँ कितने का लॉस हुआ, 10 का, 60 माइनस 50। या फिर इसी को आप कैसे लिख सकते हो, जैसे इस फॉर्मूला को मैंने selling price के रिस्पेक्ट में लिख दिया, इसको अगर मुझे selling price के रिस्पेक्ट में लिखना है तो इस बार देखो selling price माइनस है, उसको इधर ले लेते हैं, selling price माइनस है इधर आके प्लस हो गया और लॉस उधर जाके माइनस हो जाएगा, यानी सीपी माइनस लॉस। तो profit is equal to SP minus CP, loss is equal to, एकदम इजी है ना, loss is equal to CP minus SP. उसी को अगर selling price के रिस्पेक्ट में लिखना है दोनों फॉर्मूला को, तो selling price is equal to cost price plus profit and selling price is equal to cost price minus loss. ठीक है, एकदम बेसिक गाइस। नाउ अब सर ये सब चीजें तो हमें पता है, कुछ नया बताओ। अब नया सीखेंगे, अब नया सीखेंगे जो अगेन बहुत सौ को पता होगा, लेकिन खासकर मजा तो तब आएगा जब हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। तो बस foundation batch के गरिमा को ध्यान में रखते हुए, इस वर्ड को ध्यान में रखते हुए मैं बहुत फाउंडेशन से बेसिक से बता रहा हूँ, लेकिन बहुत जल्द क्वेश्चन स्टार्ट होने वाले हैं, बने रहो गाइस। यार मैं एक सिंपल सा एक एग्जांपल आपको दे रहा हूँ कि मान लो एक आइटम है जो मैंने 150 रुपए में बेचा, selling price कितनी है, रुपीज 150, ठीक है, 150 में बेचा और वो बेचकर मेरे को पता चला कि मेरे को 20% का Profit हुआ है। कितने का लाया था मैंने नहीं बताया, मैंने उसको बेचा 150 में, यानी selling price जो प्राइस में मैंने बेचा, selling price is 150, और वो बेचकर मेरे को पता चला कि मैं 20% Profit में हूँ। तो बताओ उस आर्टिकल की cost, cost price क्या रही होगी, उसकी cost price क्या रही होगी। अब मेजॉरिटी स्टूडेंट ने यहाँ पे गलती करना है, आप चाहे तो पॉज करो, अपने आप से इसका आंसर निकालो और वापस मेरा वीडियो देखो, देखो कितने लोगों ने सही किया, कितने ने मिस्टेक की है।
मेजोरिटी स्टूडेंट पता है इस क्वेश्चन का आंसर क्या बोलेंगे? मैक्सिमम स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर बोलेंगे सर cost price तो 120 हो गई। ये मैक्सिमम बोलेंगे, मैं नहीं बोल रहा हूँ ये करेक्ट है। मेजोरिटी स्टूडेंट बोलेंगे सर cost price तो 120 होगी, क्योंकि 150 selling price है, 20 percent profit है, तो 150 का 20 परसेंट कितना होता है, 30, है ना। तो 30 आप क्या हो गया आपका Profit. अभी आपने बताया था कि CP plus profit is SP, तो एसपी 150 है, Profit हमें परसेंट में दिया है तो 20 परसेंट ऑफ 150, अभी हाल ही में हमने ताज़ा ताज़ा परसेंटेज टॉपिक खत्म किया है, तो आपको ये निकालना तो आता है, है ना। तो ट्वेंटी परसेंट ऑफ वन फिफ्टी कितना हो गया, 30, दस परसेंट पंद्रह होता है तो बीस परसेंट तीस, तो सर cost price तो निकल जाएगी। देख लो cost price is equal to thirty, उधर जाके माइनस हुआ 120। गलत, बहुत बड़ी गलती की। और वो बड़ी गलती क्या की गाइस आपने पता है, आपने ये 20 परसेंट selling price पे अप्लाई करना, यही सबसे बड़ी गलती कर दी। एक चीज याद रखना, profit percent and loss percent, whenever question is silent, profit percent और loss percent हमेशा सीपी पर अप्लाई होंगे, cost price पर। ये एज अ थंब रूल याद रखो। हाँ, कभी कभार क्वेश्चन अगर बोल रहा है कि एक डीलर है जो अपना Profit selling price पे कैलकुलेट कर रहा है, अपना लॉस selling price के ऊपर कैलकुलेट कर रहा है, तो उसको रिस्पेक्ट करो, है ना, उसको रिस्पेक्ट करो। अगर क्वेश्चन सामने से कोई कंडीशन दे रहा है कि वो बंदा अपना Profit या लॉस एसपी पे अप्लाई करता है, selling price पे अप्लाई करता है, उसको रिस्पेक्ट करो। बट अगर क्वेश्चन साइलेंट है, जो मैक्सिमम टाइम साइलेंट ही रहेगा, तो आपने ये चीज़ समझना है कि Profit और loss percent हमेशा सीपी पर अप्लाई होगा, cost price पर, selling price पर नहीं। और वही बड़ी गलती आपने करी कि 20 परसेंट आपने 150 का निकाल लिया। क्लियर? तो इसीलिए वो 20 परसेंट निकालना ही गलत हुआ, तो ये सब चीज़ें गलत होगी। अब करेंगे क्या, तो सिंपल है गाइस। अब देखो इसका फॉर्मूला भी, लेकिन अगर मैं आपको फॉर्मूला बता दूँगा ना तो आप चंद टाइप के क्वेश्चन, बहुत चुनिंदा टाइप के क्वेश्चन कर पाओगे। अगर मेजॉरिटी हर एक ट्विस्ट और टर्न से भरा हुआ क्वेश्चन आपको करना है, तो अब मैं जो अप्रोच सिखा रहा हूँ, फॉर्मूला नहीं, जो अप्रोच सिखा रहा हूँ उस पर मास्टरी कर लो गाइस, Profit और लॉस आपको हलवा लगना शुरू हो जाएगा। तो वो अप्रोच है Assumption Approach. जब भी cost price, आपको मालूम है कि ये परसेंट किस पे अप्लाई होने वाले हैं, cost price पर, बट cost price हमें नहीं पता, हमेशा हंड्रेड एज्यूम कर लो, क्योंकि जब परसेंट की बात आती है, आपको परसेंट अप्लाई करना है ना, तो परसेंट की बात आती है तो हंड्रेड सबसे बेस्ट होता है। अभी आपने एक फॉर्मूला देखा था, क्या देखा था Profit के रिस्पेक्ट में, cost price plus profit is selling price. तो cost price मैंने हंड्रेड लिया, उसमें अगर मैं Profit ऐड कर दूं तो मुझे क्या मिलेगा, selling price. अब मुझे बताओ Profit कितना है, ट्वेंटी परसेंट। अब, अब इस बार मेरे पास cost price है तो ये ट्वेंटी परसेंट तो अप्लाई कर सकता हूँ ना मैं, तो ट्वेंटी परसेंट ऑफ हंड्रेड कितना हुआ, ट्वेंटी। तो गाइस selling price कितना मिला, वन ट्वेंटी। बट हमें मालूम है कि ये तो हमारा अजम्पशन से भरा हुआ अप्रोच है, This is not actual, this is what Assumption Approach. अगर क्वेश्चन ने हमें एक्चुअल selling price 150 दी है, बट हमारे अजम्पशन के हिसाब से हमारी selling price कितनी आ रही है 120, तो अब यहाँ पे क्या करोगे आप, ये इतना तो वो कितना, यूनिटरी मेथड, quant की जान। तो 120 एज्यूम selling price अगर एक्चुअल में 150 है तो 100 एज्यूम cost price एक्चुअल में कितना, खत्म। और ये चीज़ें आपको लिखने की जरूरत, सर इतना लिखेंगे फिर फॉर्मूला क्या बुरा है, आपको लिखने की जरूरत नहीं है, ये आप मन में नहीं कर सकते। 100 मन ही मन में एज्यूम कर लिया, धीरे धीरे प्रैक्टिस के साथ होगा। उसका 20% तुरंत 20 होता है, 100 का 20% 20, 10% 10, 15% 15, ये तो ब्यूटी 100 एज्यूम करने की। तो 100 plus 20, CP plus profit is SP, दो चीज़ हमने सीखी अभी, CP plus profit is SP and CP minus loss is SP. तो फिलहाल तो ये Profit का क्वेश्चन है, तो हम क्या करेंगे, 100 plus 20% ऑफ 100 इज 20, 120 मिली selling price, देखो मन में हो गया। तो 120 selling price तो हमारे हिसाब से एक्चुअल में कितनी है 150, तो अगर 120 ये 150 के बराबर है देन 100 इज हाउ मच। आपको क्या निकालने बोला है, find the value of cost price. तो cost price की वैल्यू अगर आपको निकालना है, मेजोरिटी स्टूडेंट 120 बोलेंगे, क्यों बोलेंगे उस रीज़न मैंने बताया, और ऑप्शन में 120 दिया भी रहेगा, लेकिन गलती से भी उस पर टिक मत करना क्योंकि आपने ब्लंडर मिस्टेक की है। तो अब क्या करो, क्रॉस, ऐसे केस में हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करते हैं ना, तो 120x is equal to 100 into 150 या फिर 15,000 भी आप बोल सकते हो, कोई तो एक एक जीरो कट कर दो, x is equal to 1500 है ना, 10 इंटू 150, 1500 अपॉन 12, तो आंसर आया गाइज 125। आंसर कितना आया 125। तो ऑप्शन में जिधर 125 दिया रहेगा वहाँ टिक करना, ना कि 120 पे। गाइज चमका, बहुत सिंपल है, cost price plus profit is SP. Cost price को मनी मन 100 ले लो, उसमें जितना भी Profit बोला है ऐड कर दो, 100 प्लस 20 इज 120, what your selling price. आप देखो profit percent जो दिया है एक्चुअल वही अप्लाई कर रहे हो, इसलिए ये आपका अजम्पशन वैलिड अजम्पशन है। इसको आप रियलिटी से कंपेयर कर सकते हो क्योंकि आपने परसेंट वही अप्लाई किया जो क्वेश्चन ने दिया है। तो एज पर योर अजम्पशन आपकी selling price 120 है जो एक्चुअल में 150 है, तो एज पर योर अजम्पशन जो आपकी cost price 100 थी वो एक्चुअल में कितना, खत्म। भाई पूरा Profit & Loss topic ये अप्रोच से सॉल्व होता है, जिसको हम Assumption Approach बोलते हैं। फॉर्मूला मैं अभी भी बोल रहा हूँ बहुत बेसिक लेवल के क्वेश्चन तक काम आएगा, लेकिन ये अप्रोच आपको आग-, आगे देखोगे बड़े-बड़े क्वेश्चन को चुटकियों में सॉल्व कर देगा, समझ रहे हो? Come on guys, one more, one more, one more. अगर मैं अब आपको selling price दे दूँ 180, Profit दे दूँ 20% again, what is the cost price? तुरंत आप क्या करोगे, cost price इज व्हाट 100, उसमें Profit, Profit दिया यानी ऐड करना है, तो Profit 100 cost price में Profit 20% ऑफ 100 कितना होता है 20, ऐड किया 120, हमें क्या मिली selling price, but this selling price is what assumed, actual selling price 180 है, तो 120 अगर 180 है देन 100 इज हाउ मच।
खत्म, क्योंकि cost price तो हमारी हंड्रेड ही है ना। तो 120 selling price एज्यूम्ड, जो एक्चुअल में हम क्या कर रहे हैं, ये unitary method assumption versus actual, ये सब अजम्पशन वाला डेटा। 120 क्या है, एज्यूम selling price, 100 क्या है, एज्यूम cost price, ये एक्चुअल डेटा। 180 क्या है, एक्चुअल selling price, तो एक्स भी क्या आएगा, एक्चुअल cost price. ठीक है, तो 120x is equal to 18,000, same वही चीज़ है गाइस, जीरो जीरो कटा तो x is equal to twelve one jar twelve five jar one fifty is the answer. ठीक है, जो आपको यहीं पे समझ गया था कि ये 120 और 180 में टू थर्ड का रेशो बन रहा है, है ना, two by three, sixty sixty से डिवाइड करो तो यहाँ टू बाई थ्री का रेशो यहाँ भी बनना चाहिए। मैंने पैटर्न सिखाया है ना आप लोगों को, तो ये टू बाई थ्री बनने के लिए कितना आएगा, ये हंड्रेड है तो ये वन फिफ्टी आएगा, बराबर टू बाई थ्री। समझ रहे हो? और ये जरूरी नहीं कि आप ये चीज़ सिर्फ cost price पे अप्लाई करो, इससे आप Profit भी निकाल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो selling price 200 है, Profit 10% है, what is the actual Profit? अब मेजोरिटी स्टूडेंट क्या करेंगे, ये 10% ऑफ टू हंड्रेड ले लेंगे और बोल देंगे सर 20। ना, ये तो आपको समझ गया है कि ये selling price पे अप्लाई नहीं होगा जब तक क्वेश्चन साइलेंट है या कुछ नहीं बोल रहा। हाँ, अगर वो बोलेगा कि ये Profit एसपी पे निकालता है तो फिर बोलो, लेकिन ऐसा अगर नहीं बोला है तो आपको हमेशा ये Profit percent किस पे अप्लाई करना है, सीपी पे। तो सीपी मनी मन 100 ले लिया, उसमें इस बार Profit कितना है 10% ऐड किया, आपको 110 क्या मिला, एज्यूम्ड selling price, जो एक्चुअल में कितना है 200। तो अगर 110 ये 200 के बराबर है तो Profit बोला है ना आपको इस बार, तो 10 इज हाउ मच। जब cost price बोला होता तो आप क्या बोलते हो, देन 100 इज हाउ मच। जब Profit बोला है तो Profit वाला फिगर ही है ना, this is your cost price, Profit वाली फिगर ये है। तो आप सीपी निकालोगे फिर उस पर 10% अप्लाई कर रहे होगे, क्यों थक रहे हो? सिंपल है, 10% इज हाउ मच। गाइस हो सकता है जिसको ये सारी चीज़ें आती हैं उनके लिए थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लेंदी हो, बट डोंट वरी, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम तुरंत शुरू करने वाले हैं, तो बस क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेना, आंसर आ जाएगा। ठीक है, आंसर आ जाएगा, डेसिमल में आएगा बट आ जाएगा। और यही चीज़ आप लॉस के लिए भी, कम ऑन, एक चीज़ और सीखते हैं लॉस का और फिर हम शुरुआत करते हैं। तो मान लो अगर मैं दो सौ रुपये का, टू हंड्रेड रुपीज़ का एक आइटम बेच रहा हूँ, लेकिन इस बार मेरे को लॉस है 10% का, इस बार मेरे को 10% का लॉस है, तो what is the cost price? Again guys, profit percent हो या loss percent हो, अप्लाई किस पे होगा, सीपी पे। सीपी है हमारे पास नहीं, अगेन बट लॉस, जैसे मैंने कहा Profit के केस में CP plus Profit is SP होता है, दिमाग में फिट कर लो। लॉस के केस में क्या होगा, CP minus loss is SP, CP minus loss is SP. तो सीपी हमें नहीं दिया, 100 ले लो, है ना, तो 10% किस पे अप्लाई होगा, cost price पे। तो 10% ऑफ 100 इज 10, लेकिन माइनस करना है तो selling price कितनी मिली guys, 90, but this selling price is what, assumption वाली, ये पूरी selling price Assumption से भरी हुई है। तो अगर ये 90 Assumption वाली selling price एक्चुअल में 200 है, देन 100 इज हाउ मच।
इससे हमें cost price मिल जाएगा। सो देखो 90x is equal to twenty thousand, again zero zero कटा, x is equal to twenty thousand upon nine, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा guys, twenty two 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 two, two twenty two point two two. Answer क्या आया, दो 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 पॉइंट दो दो, दो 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 दो। तो two hundred and twenty two point two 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 is the cost price, but उसको हमने 200 में बेचा इसलिए लॉस हुआ ना, cost price ज़्यादा है, cost price is greater than selling price, तो ये लॉस मेकिंग डील है, 10% का लॉस। ठीक है, इससे आप लॉस भी निकाल सकते थे। आप चाहे तो आप cost price निकाल ही लिए तो उसका 10% निकाल लो, लेकिन अगर आपको सिर्फ लॉस निकालना होता तो आप ये ना करते हुए क्या करते, 90 अगर 200 के बराबर है, एज्यूम selling price एक्चुअल 200 के बराबर है, तो एज्यूम लॉस 10 एक्चुअल में कितना, 100 की जगह हम बोल देंगे 10 is how much, that's it. Clear guys, चमका। और अब देखना सिंपल सी एक चीज कि जब भी आपको ये तो बात हो गई कि जब आपको selling price और Profit दिया है उससे cost price कैसे निकालते हैं, या selling price और लॉस दिया है उससे cost price कैसे निकालते हैं। लेकिन गाइस अगर आपको profit percent या loss percent निकालना है तो याद रखना एक चीज़ तो अपने परसेंटेज टॉपिक में हाल ही में ताज़ा ताज़ा सीखी है, नहीं दी-, सीखी तो वीडियो देख लो, कि जिसका भी परसेंट निकालना होता है वो हमेशा न्यूमरेटर में। अगर मुझे profit percent निकालना है तो Profit न्यूमरेटर में लिखो, loss percent निकालना है तो लॉस न्यूमरेटर में लिखो, है ना, सिंपल सी बात है। इंटू हंड्रेड भी पत्थर की लकीर है अगर परसेंट निकालना है तो। अब बचा सिर्फ सर बेस में क्या ले, बेस प्राइस जिस पर हम परसेंट कैलकुलेट कर रहे हैं। तो अगेन मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा है कि क्वेश्चन अगर कुछ नहीं बोल रहा तो हम Profit और loss percent किस पे अप्लाई करते हैं, सिर्फ सीपी पे। तो यहाँ पर भी जब Profit और loss percent अप्लाई नहीं निकालना है तो बेस प्राइस हमेशा सीपी होगी, बेस प्राइस हमेशा सीपी होगी इफ क्वेश्चन इज साइलेंट। अगर सामने से बोल रहा है कि find profit percent on the basis of SP और find loss percent over SP, तो फिर एसपी लो। अदरवाइज अगर कुछ भी नहीं बोल रहा है, जस्ट फाइंड profit percent या फाइंड loss percent, तो हमेशा किस पे निकालोगे, सीपी पे। चमका गाइस, तो ये है profit percent और loss percent का फॉर्मूला। शुरुआत करते क्वेश्चन, एकदम धांसू question guys. The selling price and the cost price of an article differ by, selling price and cost price differ, differ मतलब डिफरेंस, और इन्हीं के डिफरेंस को हम क्या बोलते हैं, Profit. अरे याद करो पहली ही स्टार्टिंग में ही सिखाया आज, selling price minus cost price का डिफरेंस मतलब ही Profit होता है। तो क्वेश्चन ने ऐसा ना बोलते हुए ऐसे घुमा कर दिया है कि Profit अगर 360 है तो ये 360 क्वेश्चन ने इनडायरेक्टली क्या दे दिया आपको, Profit का actual amount in terms of rupees.
आगे वही चीज क्या बोल रहा है, if the profit percent is 20, पहले Profit रुपीस के फॉर्म में दिया, फिर Profit percent के फॉर्म में दिया, आपको बोला है find selling price. Selling price क्या होती है भाई? अगर हम बात परसेंट की करें तो 100 हमेशा क्या होता है, cost price, उसमें हम क्या ऐड करते हैं, Profit, जो कि 20% है, तो 100 का 20% इज व्हाट, 100 का 20% 20 ही होगा, तो 120 हमें मिली selling price. CP plus profit is SP, तो सीपी 100, जब भी परसेंट हो रहा है तो 100 एज्यूम कर लो, profit percent 20 of 100 is 20, 120 SP। तो आप क्या बोलोगे, आपके हिसाब से Profit percent जो है गाइस, आपके हिसाब से Profit percent जो है 20%, वो एक्चुअल में क्वेश्चन के हिसाब से कितना है, रुपीज 360, क्योंकि ये तो क्वेश्चन नहीं बोला ना, इनडायरेक्टली Profit रुपीज 360 है और परसेंट के फॉर्म में 20% है, मतलब 20% ही 360 है। तो एसपी पूछा है, तो एसपी कितना है, 120 is how much, percent percent गया, आंसर निकाल लो, 120 इज हाउ मच। तो यार यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन 20x is equal to 360 into 120, again 20 यहाँ पे डिवाइड कर लेगा, 6 आया, तो x is equal to 36 into 6 कर लो पहले, तो 216 और ये एक जीरो एक्स्ट्रा, तो 2160 इज द आंसर। पता है मेजोरिटी स्टूडेंट यहाँ एक गलती करते हैं, इतना सब क्वेश्चन को अच्छी से समझ लेते हैं, बट एक गलती क्या करते हैं कि 20% अगर 360 है देन 100% इज हाउ मच। अगर आप 100 इज हाउ मच पूछ रहे हो मतलब आप सीपी निकाल रहे हो, तो आप सीपी निकाल रहे हो गाइस, ठीक है। और उसका भी आंसर आता है, उसका आंसर कितना आता है पता है, 2000 है ना, उसका आंसर कितना आ जाएगा, 2000 आ जाएगा, या फिर, अ, एटीन, 1800 आएगा I guess, yes yes 1800, percent percent कटा तो twenty x is equal to three six thirty six thousand, तो जीरो जीरो कटा और 2 ने 3600 को डिवाइड किया 1800, and the bad luck 1800 option में है, 2000 नहीं 1800, बट वो ऑप्शन में है। तो फिर तो ऐसे केस में क्या करते हैं स्टूडेंट, खुशी के मारे टिक कर देते भाई मैच हुआ चलो आगे, लेकिन गलती हुई। कहाँ गलती हुई, क्वेश्चन को पूरा पढ़ने में आपने लापरवाही की। तो सिंपल है गाइज, अगर आपको selling price निकालना है तो selling price CP plus profit is SP है, यानी 120 इज हाउ मच बोलना चाहिए था। तो सौ बात की एक बात, क्वेश्चन हलवा था कि उसने बोल दिया था कि दोनों का <laughs> डिफरेंस यानी कि Profit रुपीज 360 जो कि परसेंट फॉर्म में 20 है, तो 20 अगर 360 then selling price is how much. तो मनी मन CP 100 plus 20 profit is SP 120, तो 120 इज हाउ मच, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेना, 2160 आपको आंसर मिल जाएगा। Come on guys, next question.
By selling a watch, देखो selling price दे दिया है at rupees four ninety five, shopkeeper incurs a loss of ten percent, तो यहाँ लॉस दे दिया है। selling price और लॉस से अब आपको क्या निकालने बोला है, फाइंड द cost price. हलवा क्वेश्चन, स्टार्टिंग में हमने देखा है cost price मनी मन क्या लेते हैं, हंड्रेड। लॉस के केस में हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं, तब जाके हमें selling price मिलती है। तो ये मिला सीपी, ये लॉस, ये एसपी। तो हमारे हिसाब से लॉस कितना आया नाइन्टी, जो क्वेश्चन के हिसाब से कितना है फोर नाइन्टी फाइव। तो नाइन्टी अगर फोर नाइन्टी फाइव है तो cost price पूछा है, तो cost price यानी हंड्रेड इज हाउ मच हो गया गाइस। तो एक्स कैसे निकल जाएगा four nine five double zero, इनका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, और जो नाइन्टी एक्स को मल्टीप्लाई कर रहा है इधर डिवाइड कर लेगा, तो जीरो जीरो कटा, nine five jar nine five jar, four nine five zero divided by nine, क्योंकि एक एक जीरो कट चुका है, तो फाइव फिफ्टी एग्जैक्ट आंसर आया, एग्जैक्ट, कोई अप्रोक्सीमेशन नहीं, कुछ नहीं। Come on guys, next question फटाफट। एक बार कंसेप्ट क्लियर है तो क्वेश्चन में हम टाइम नहीं लेंगे, मैं भले ही कंसेप्ट समझाने में काफी टाइम लूंगा, लेकिन क्वेश्चन अब फटाफट होंगे। By selling a casserole for rupees nine sixty, तो ये selling price दे दिया है nine sixty. A man incurs a loss of four percent, अच्छा भाई साहब यहाँ फोर परसेंट का लॉस है, ठीक है, यहाँ चार परसेंट का लॉस है। At what price should he sell the casserole, वो अब आपसे नई selling price पूछ रहा है। क्वेश्चन थोड़ा हटके है इस बार, ऐसा नहीं कि selling price और लॉस देकर cost price पूछा है ना, वो बोल रहा है मैंने नाइन सिक्सटी पे बेचा, चार परसेंट का घाटा हुआ, तो अब कितने पे बेचूं, नया selling price पूछा है आपको, टू गेन सिक्सटीन परसेंट, यानी गेन मतलब ही क्या होता है, profit perent सोलह परसेंट। भाई मुझे बताओ लॉस के केस में क्या होता है, hundred minus loss is SP, ये आपका एसपी बना। अगर मैं cost price को हंड्रेड लूँ तो लॉस के केस में आप माइनस करते हो तो four percent of hundred, four minus हुआ, नाइन्टी सिक्स क्या बना आपका selling price लॉस के केस में। वही अगर मेरे को सोलह परसेंट का Profit चाहिए तो हंड्रेड, cost price तो सेम रहेगा हंड्रेड, बट Profit है तो ऐड सिक्सटीन परसेंट ऑफ हंड्रेड, सिक्सटीन, एक सौ सोलह मिला selling price, खत्म गाइस। तो ये selling price एक्चुअल में कितना, ये selling price एक्चुअल में कितना है नाइन सिक्सटी। अगर नाइन्टी सिक्स या नाइन सिक्सटी के बराबर है तो अगर मेरे को सोलह परसेंट का गेन चाहिए सौ रुपए पे तो मेरे को एक सौ सोलह में बेचना होगा, बट एक सौ सोलह एज पर मी है ना, as per my assumption, but actual में वो कितना, क्योंकि यहाँ चार परसेंट का लॉस मेरे लिए क्या selling price छोड़ रही है नाइन्टी सिक्स, बट एक्चुअल में वो कितनी है नाइन सिक्सटी। चार परसेंट के लॉस पे मैंने नाइन सिक्सटी में बेचा था, तब जाके चार परसेंट का लॉस हुआ। तो नाइन्टी सिक्स अगर नाइन सिक्सटी है तो हंड्रेड एंड सिक्सटीन एक्चुअल में कितनी selling price, खत्म गाइस। मैंने कहा ना अगर आप फॉर्मूला से जाओगे तो चुनिंदा क्वेश्चन कर पाओगे सिर्फ, लेकिन Assumption Approach से जाओगे तो Profit & Loss के बड़े बड़े क्वेश्चन को ढेर कर दोगे। क्या किया आपने, एक सिंपल सा Assumption Approach, selling price उसने आपको दे दी थी नाइन सिक्सटी जिसपे चार परसेंट का लॉस था। अगेन आपको पता है जब लॉस होता है तो CP minus loss is SP, तो चार परसेंट के लॉस के हिसाब से अगर मैं सीपी को हंड्रेड मानूं तो मेरी एसपी कितनी बनी नाइन्टी सिक्स।
तो अब नई एसपी क्या अगर मेरे को 16% में बेचना है तो Profit में, वो भी तो Profit के केस में क्या होता है, सीपी, सीपी तो सेम 100 ही मानिए, plus profit 16 is equal to new SP 116, जो कि एजम्पशन है। फिर से क्या किया मैंने, Assumption वर्सेस रियलिटी में यूनिटरी मेथड। एज्यूम लॉस के टाइम जो मेरी एज्यूम selling price 96 है वो एक्चुअल 960 है, तो Profit के टाइम जो मेरी एज्यूम selling price 116 है वो एक्चुअल में कितना। और गाइज यहाँ तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि 96 मैंने कहा ना कभी कभी पैटर्न को हेल्प लो, पैटर्न की हेल्प लो। 96 से 960 बन गई तो 116 कितनी बन जाएगी, 1160। देखो यहाँ बस एक जीरो एक्स्ट्रा लगा तो यहाँ भी एक जीरो एक्स्ट्रा लगा लो, 96 96 एक जीरो एक्स्ट्रा, 116 116 एक जीरो एक्स्ट्रा, तो 1160 खत्म। Assumption कुछ नहीं गाइस, बहुत ईजी। 4% Loss 96 जो कि एक्चुअल 960 है, तो 16% Profit 116 एक्चुअल में कितना, ये मन में हो रहा है, ये चीज़ें भी हालाँकि डेटा है, बस आपने किया बस इतना है, ये दो चीज़ें मन में की और बस सॉल्व इतना किया है। Come on guys, a person sells an article for rupees 480। देखो बिल्कुल इसी टाइप का क्वेश्चन है, अब आपने फटाफट पॉज करना है और इसका आंसर निकालना और मेरे से क्रॉस चेक करना है। Person sells an article, selling price दे दी 480 एट अ लॉस ऑफ, देखो लॉस दे दिया 20%, मन ही मन आपके दिमाग में बत्ती जल गई होगी कि लॉस है मतलब 100 माइनस 20 80, 100 सीपी माइनस 20 लॉस 80 क्या मिली एज्यूम एसपी। तो एज्यूम्ड एसपी लॉस पे जो 80 है वो एक्चुअल में 480 है, सेम पिछली क्वेश्चन की तरह। तो क्वेश्चन बोल रहा है at what price he should sell, यानी न्यू selling price पूछी फिर से, टू गेन 40%। तो गाइज न्यू selling price पूछी है और Profit दे दिया है 40%। तो अगेन Profit के केस में क्या होता है, सीपी जो कि 100 हमने माना है, प्लस Profit के केस में प्लस 40% ऑफ 100 इज 40, 140। बट वे 140 क्या हुई, एज्यूम selling price जो एक्चुअल में कितना। लॉस वाली एज्यूम कॉस्ट, uh, selling price 80 एक्चुअल में 480 है, तो Profit वाली एज्यूम selling price 140 एक्चुअल में कितना, खत्म। गाइज अगेन पैटर्न को फॉलो करो, देखो ये 8 का 6 टाइम्स है, है ना, ये 0 0 आपस में सेटल हो गए, ये 8 का 6 टाइम्स 48 होता है, तो यहाँ पर भी आप 14 का 6 टाइम्स ले लो, 14 का 6 टाइम्स कितना होता है 84 और एक 0 एक्स्ट्रा, यहाँ एक 0 इसलिए यहाँ एक 0, सेम यहाँ एक 0 इसलिए यहाँ एक 0। फिर ये 8 का 6 टाइम्स है तो 14 का 6 टाइम्स कितना हुआ, 14 सिक्स आर 84, तो 84 और एक 0 एक्स्ट्रा, 840 इज द आंसर। अगर आपको यही पूछा होता cost price कितना तो आप 100 कितना बोलते थे, लेकिन आपको बोला है कि न्यू selling price कितनी होनी चाहिए टू गेन 40%, तो न्यू selling price कितनी है फॉर गेनिंग 40%, 140 इज एक्चुअल में हाउ मच।
क्लियर है भाई? बहुत इजी है और ऐसे क्वेश्चंस आगे आएंगे, इसलिए Assumption Approach को समझो। हो सकता है पहली बार कर रहे हो तो थोड़ा हेवी लगे, अगले क्वेश्चन से थोड़ा कम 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 करते करते क्लैरिटी आ जाएगी, और एक बार इस पर क्लैरिटी आ गई तो बड़े बड़े क्वेश्चन को खेल देगा। कैट लेवल तक की मैं बात कर रहा हूँ। ऐसे ऐसे कैट के पीवाईक्यूज है जैसे जो हम सिर्फ अजम्पशन के लॉजिक से कर सकते हैं। तो खत्म, 80% यानी 80% बोलो या 80 बोलो जस्ट, इस एक्चुअल में 480 है लॉस के लिए, तो 140 Profit के लिए एक्चुअल में कितना। फिनिश फटाफट गाइस, कम ऑन। अब मशीन कॉस्ट रुपीज 375, तो सीपी दे दिया कॉस्ट यानी CP. If it is sold at a loss of 20%, देखो लॉस अगर बोल दिया है तो लॉस क्या होता है, माइनस होता है हमेशा। सीपी इस बार आपको एक्चुअल सीपी दिया है तो इस बार आपको 100 लेने की जरूरत नहीं है। 100 तो आप कब लेते हो, जब आपके पास selling price हो और cost price ना दी हो, तो cost price फिर आप 100 लेते हो क्योंकि आपको Profit और Loss उस पर अप्लाई करना होता है। लेकिन इस बार आपके पास cost price दी है 375, तो जो लॉस है 20% वो सीधा किस पे अप्लाई करो, cost price पे। और लॉस के केस में हम हमेशा क्या करते हैं, CP minus loss is SP. तो 20% ऑफ थर्टी थ्री सेवन फाइव, आपको पता है 375 का 10% कितना होता है, परसेंटेज में हमने सीखा, लास्ट डिजिट के पहले डेसिमल दे दो, 37.5। तो ये अगर इसका 10% है तो 20% इसका डबल यानी 75, 75। तो 375 माइनस 75, 300 मिली selling price. अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है, what will be its cost price as a percent of selling price. मतलब वो cost price का परसेंट पूछ रहा है ओवर selling price. एकदम रैंडम क्वेश्चन उसने दे दिया है, मतलब इस बार कोई profit percent, loss percent, new CP, new SP निकालने नहीं बोला है, वो बस बोल रहा है कि मेरी cost price 375 है, मैंने 20% लॉस में बेचा तो आपने एक्चुअल 20% निकाल के माइनस करके selling price निकाली 300। अब वो बोल रहा है कि cost price का क्या परसेंट है over selling price, what will be its cost price as a percentage of, मतलब आपको cost price का परसेंट निकालना है। और मैंने कहा है जिसके भी परसेंट निकालना है वो न्यूमरेटर में, और किसके ऊपर निकालना है, over selling price, percent of cost price on its selling price. तो जिसके भी ऊपर निकालना है वो डिनोमिनेटर में और इंटू 100 तो फिक्स है। तो cost price कितना, 375, 300 इंटू 100। तो देखो ये दो दो जीरो शहीद, 3 ने 375 को डिवाइड किया, 125 is the answer, 125% is the answer guys, option D, option D. चमका, come on next. If an item is sold at 10% gain instead of 10% loss, अगर 10% लॉस में ना बेचते हुए 10% Profit में बेचूं, द सेलर गेट्स 7.80 मोर। भाई बहुत इजी क्वेश्चन है। वो बोल रहा है 10% लॉस में ना बेचते हुए 10% Profit में बेचूं। सबसे पहले तो मुझे बताओ, अगर cost price 100 है, 10% लॉस माइनस करो तो आपकी selling price क्या आ रही है, 90। वही अगर cost price 100 है, 10% Profit, ये आपकी selling price कितनी आ रही है, 110, बराबर। मतलब अब आप मुझे बताओ, ये है आपका 10% लॉस वाला केस, ये है आपका 10% Loss और दस percent profit वाला केस। तो दस percent loss में ना बेचते हुए अगर आप टेन percent profit में बेचो तो आप कितना ज्यादा कमा रहे हो, ट्वेंटी। अजम्पशन के हिसाब से क्या बोल रहे हैं, अजम्पशन के हिसाब से आप कितना ज्यादा कमा रहे हो, ट्वेंटी ज्यादा कमा रहे हो। बट वही क्वेश्चन बोल रहा है कि टेन percent loss में ना बेचते हुए टेन percent profit में बेचने से आप कितना ज्यादा कमा रहे हो, seven point eighty rupees more. The seller gets seven point eighty more, then find the cost price of the article. Cost price तो कितनी है, then hundred is how much. खत्म। Assumption Approach की ब्यूटी समझो गाइस। स्टार्टिंग में आपको लगा होगा कि यार सर फॉर्मूला क्यों नहीं बता रहे, हंड्रेड हंड्रेड क्यों एज्यूम कर रहे हैं, अब आपको समझ में आएगा। ऐसे क्वेश्चन अगर आप इक्वेशन बना के करते, let's assume cost price x, majority student वो करते हैं ना, ये सबसे बेस्ट है, है ना। हंड्रेड को एज्यूम करो एज अ cost price, जहाँ लॉस बोला है उसने टेन percent loss, तो वहाँ नाइन्टी selling price आ जाएगी, जहाँ टेन percent profit बोल रहा है वहाँ एक सौ दस selling price आ जाएगी। अब आपको जो क्वेश्चन ने बोला है कि आइटम अगर दस percent gain में बेचे इंस्टेड ऑफ दस percent loss, तो सेवन पॉइंट एटी वो सेलर ज़्यादा, ऑफकोर्स अगर लॉस में ना बेचते हुए Profit में बेचेगा तो कुछ तो ज़्यादा कमाएगा, कितना ज़्यादा, सेवन पॉइंट एटी। तो टेन percent loss में ना बेचते हुए टेन percent profit में बेचने से वो सेवन पॉइंट एटी ज़्यादा कमा रहा है। But as per our assumption, हमने जो cost price हंड्रेड एज्यूम की है उसके हिसाब से दस percent loss में ना बेचते हुए दस percent profit में बेचने से, आप ही देख रहे हो नाइन्टी में बेच रहा था टेन percent loss हो रहा, एक सौ दस में बेच रहा है टेन percent profit हो रहा है। तो दस percent loss के जगह दस percent profit, सिर्फ कितने से अपनी प्राइस बढ़ानी पड़ी उसको, ट्वेंटी से। बीस रुपया वो ज़्यादा कमा रहा है लॉस में ना बेचते हुए Profit में बेचने से। नाइन्टी का एक सौ दस, बीस रुपया ज़्यादा कमा रहा है, जो क्वेश्चन के हिसाब से एक्चुअल में कितना, सेवन पॉइंट एटी। सेम वही assumption versus actual unitary method. हमारे हिसाब से ट्वेंटी ज़्यादा कमा रहा है लॉस से Profit में बेचने से, क्वेश्चन के हिसाब से सेवन पॉइंट एटी। सो ट्वेंटी अगर सेवन पॉइंट एटी है तो hundred is how much, cost price पूछा है तो cost price हंड्रेड है, क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो twenty x is equal to, देखो जब हंड्रेड इसको मल्टीप्लाई करेगा तो ये डेसिमल के बाद दो डिजिट है और ये दो जीरो, डेसिमल हट जाएँगे तो जीरो जीरो कटा, एक्स कितना मिला two seventy eight upon two कर लो, thirty nine, thirty nine is the answer. भाई चमक रहा है ना, बहुत इजी है, बहुत इजी है, कम ऑन। अब ये चमक गया तो ये आ जाना ही चाहिए आपको। Arun sold a book at a profit of twenty four percent, had he sold at forty two rupees more, thirty percent would have been his gain. अभी वो चौबीस percent profit, पिछला क्वेश्चन क्या था, बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह है, सिर्फ एक फर्क है, पिछले क्वेश्चन में लॉस टू Profit कन्वर्जन था, या Profit टू Profit है लेकिन कम Profit टू ज्यादा Profit. ट्वेंटी फोर percent profit अभी वो कमा रहा है, लेकिन जैसे वो अपनी selling price फोर्टी टू से बढ़ा दे, had he sold his selling price by forty two more, उसका Profit थर्टी परसेंट हो रहा है। मुझे पहले तो बताओ, अगर मैं cost price हंड्रेड लूँ, Profit ट्वेंटी फोर परसेंट से मेरी selling price कितनी आएगी, वन ट्वेंटी फोर। सब मन में हो रहा है ये।
एक बार प्रैक्टिस में आने के बाद। तो 100 अगर मैं मेरी cost price लूँ तो 24% का Profit मेरी selling price कितनी बना रहा है, 124। वही 30% का Profit, 30% का Profit मेरी selling price कितनी बना रहा है, 130। तो गाइस जैसे आपने पिछले एग्जांपल में देखा था कि 10% Loss टू 10% Profit में आने के लिए आपको अपना co-, selling price 20 से बढ़ाना पड़ा, जो क्वेश्चन के हिसाब से 7.80 था, 20 अगर ये तो 100 इज हाउ मच, आपने ये किया था। इस बार देखो 24% Profit से 30% Profit में आने के लिए आपको आपका selling price कितने से बढ़ाना पड़ा, 6 से। लेकिन क्वेश्चन बोल रहा है कि ये 24% Profit से 30% Profit की जर्नी कब हुई, जब उसने अपनी selling price 42 से बढ़ाई। मतलब आपके हिसाब से जो 6 है वो क्वेश्चन के हिसाब से 42 है, तो फाइंड cost price. तो आपके हिसाब से जो 100 cost price है वो क्वेश्चन के हिसाब से कितना, खत्म। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन की भी जरूरत नहीं है क्योंकि ये 6 का 7 टाइम्स है, तो 100 का 7 टाइम्स ले लो, 700, खेल खत्म, ऑप्शन सी। बहुत आसान, इतना इजीली हुआ गाइस, मन में हुआ। ये तो आपको समझ रहा है ना, 24% से 30%। अब आपको मालूम है आप cost price 100 ही लेते हो तो 24% 24 ही आने वाला है, 30% 30 आने वाला है। तो 24% से 30% कितने का, 6% का मुनाफा हुआ 42 के वजह से, है ना। तो 6% अगर 42 है देन 100 इज हाउ मच, वही किया हमने। 24% से 30% की जर्नी यानी 124 selling price से 130 selling price की जर्नी हमें सिर्फ 6 रुपए बढ़ाने से मिली एज पर अजम्पशन। जो क्वेश्चन बोल रहा है 42, then 100 is how much. I don't think इससे इजी और आप कर सकते हो। Come on guys, a shopkeeper bought 240 chocolate at rupees 9 per dozen. देखो उसने 240 क्वांटिटी ली, टोटल क्वांटिटी कितनी ली उसने, 240 चॉकलेट। उसका रेट क्या दिया है, बॉट, बॉट मतलब उसकी एक cost price है, उसने परचेस किया है रुपीज 9 पर डजन। बच्चा भी बोल देगा डजन यानी 12 चॉकलेट। तो 9 रुपए किसका रेट है, 12 चॉकलेट का उसका cost price है। If he sold all of them at rupee 1 each, selling price कैसे दिया है, rupee 1 पर चॉकलेट ईच, ईच मतलब cost price दिया है पर डजन यानी 12 चॉकलेट का, selling price दिया है पर चॉकलेट, टोटल क्वांटिटी अलग से 240 दे रखी है। तो आपको बोला what is his selling, uh, sorry profit percent. Guys सबसे पहले स्टूडेंट बोलते हैं सर Profit कैसे, ये तो देखो selling price 1 रुपया है, cost price 9 रुपया है, आपने कहा था whenever selling price is less than cost price ये तो लॉस है। फिर क्वेश्चन ने Profit कैसे बोला सर क्वेश्चन गलत है। नहीं, क्वेश्चन गलत नहीं है, गलत है थॉट प्रोसेस जो ये सोच रहे हैं कि यहाँ पे वो लॉस में है। क्योंकि गाइस मैंने अभी भी थोड़ी देर पहले मैंने क्लियरली कहा कि उसने cost price पर डजन दी है लेकिन selling price पर चॉकलेट दी है। Cost price 12 चॉकलेट की दी है, selling price एक चॉकलेट की दी, दोनों को आप कंपेयर कर ही नहीं सकते हो।
क्या आप एट्थ स्टैंडर्ड का एक बच्चा है उसके रिजल्ट से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बच्चे के रिजल्ट को कंपेयर कर सकते हो? अरे वाह यार, एट्थ में नाइन्टी परसेंट आए, ट्वेल्थ में सिर्फ एटी परसेंट, मतलब ये ट्वेल्थ वाला गधा है। नहीं, दोनों को कंपेयर नहीं कर सकते हो। आप कंपेयर करना है तो प्लेटफॉर्म सेम करो, एट्थ वाले को एट्थ से करो, ट्वेल्थ वाले को ट्वेल्थ से करो। उसी तरह यहाँ क्वांटिटी प्लेटफॉर्म सेम करना होगा। ये selling price है पर चॉकलेट, तो cost price भी पर चॉकलेट निकालो, या फिर cost price है पर डजन यानी बारह चॉकलेट की, तो selling price भी पर डजन निकालो। तो पर डजन निकालना इजी है ना यार। देखो एक चॉकलेट की अगर एक रुपया, रुपी वन पर चॉकलेट, तो बारह चॉकलेट की कितनी, बारह चॉकलेट यानी पर डजन कितनी, रुपीज ट्वेल्व। एक रुपए की एक चॉकलेट तो बारह रुपए की बारह, क्या बात, बहुत बढ़िया। तो क्या अब इन दोनों को कंपेयर, इन दोनों को कंपैरिजन इनवैलिड था, बट इन दोनों को कर सकते हैं, यस। और अब आपको दिखेगा कि बंदा Profit में है, बारह चॉकलेट नौ की ला रहा है, लेकिन वही बारह चॉकलेट बारह में बेच रहा है, ट्वेल्व में। ये एक्स दिख रहा है आपको, क्योंकि मुझे भी एक्स ही दिखा, ठीक है, बट ये ट्वेल्व है। तो नौ में लाके बारह में बेच रहा है, कितने का Profit, तीन रुपए का। सो Profit percent बोला है, Profit percent का फॉर्मूला मैंने स्टार्टिंग में बताया आपको, profit percent is what, profit upon CP into hundred. हमेशा Profit percent हो loss percent हो, बेस प्राइस सीपी होती है जब तक क्वेश्चन कुछ नहीं बोल रहा है। तो Profit कितने का है, नौ में ला रहा है, बारह में बेच रहा है, तीन रुपए का Profit, तो Profit लिख लो न्यू ऊपर। Cost price बोलिए तो cost price क्या है, नाइन है, नीचे इंटू हंड्रेड, खत्म गाइज। तो ये वन बाई थ्री हो गया और हंड्रेड अपॉन थ्री कितना हुआ, thirty three point three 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 percent, यानी thirty three and one third. अब मेजोरिटी स्टूडेंट के दिमाग में एक डाउट आ रहा होगा, सर ये टू फोर्टी चॉकलेट का क्या सीन है, एक्सेस इंफॉर्मेशन गुमराह करने के लिए, आपका टाइम वेस्ट करने के लिए, भटकाने के लिए। क्यों पता है मेजोरिटी स्टूडेंट फिर अपना टाइम कैसे वेस्ट करते हैं, वो स-, मैंने कैसे selling price और cost price पर डजन पर डजन ली, पता है मेजोरिटी स्टूडेंट पूरे 240 चॉकलेट का, अच्छा 12 चॉकलेट अगर 9 रुपए की तो 240 चॉकलेट कितने की, वो पूरे 240 चॉकलेट का cost price निकालते जो 180 आता है। मैं आपको वो भी करके दिखा रहा हूँ। देखो अगर 12 चॉकलेट ये 9 रुपए की है, है ना, पर डजन यानी 12 चॉकलेट 9 की, तो 240 चॉकलेट कितने की, तो ये हमारा टोटल cost price 180 आता है आफ्टर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके देखना। Selling price भी इजी आ जाएगी। Selling price आप क्या बोलोगे, एक रुपए की एक चॉकलेट, तो 240 रुपए के लिए, 240 चॉकलेट के लिए 240 रुपए। तो cost price है 180, selling price है 240, कितने का Profit हो रहा है, 180 की चॉकलेट 240 में बेची, 60 का profit upon CP into hundred. देखो Profit percent फिर से निकाला हमने, इन दोनों में Profit कितने का हुआ, 60 का, 180 में लाई 240 में बेची, अपॉन सीपी, सीपी क्या है 180 इंटू हंड्रेड, देखो 60 का 3 टाइम्स होता है 180 और 100 अपॉन 3 फिर से 33.33%। तो क्यों थक रहे हो इतना सब करके, पता है परसेंट वैल्यू हमेशा सेम आएगी।
आप पर डजन पर डजन निकालो या पर चॉकलेट पर चॉकलेट निकालो या पूरा 240 240 चॉकलेट का निकालो, परसेंट सेम ही आएगा। तो ये अननेसेसरी आपका टाइम वेस्ट करने के लिए कि मेजोरिटी स्टूडेंट सोचते हैं कि अच्छा पूरे 240 चॉकलेट दिए तो 240 का कॉस्ट निकालेंगे, 240 का सेल निकालेंगे और फिर चेक करेंगे, कंपेयर करेंगे कितने का Profit है, 60 का Profit और उसका परसेंट निकालेंगे ओवर सीपी, वही आंसर आना है। गलत नहीं है बट टाइम वेस्ट हो रहा है, है ना। तो सबसे बेस्ट क्या था यहाँ, बस एक चीज सीखो इस क्वेश्चन से कि क्वांटिटी प्लेटफॉर्म को हमेशा सेम करना है। एक डजन को एक चॉकलेट से कंपेयर नहीं कर सकते, एक डजन की वैल्यू को एक 240 के इससे कंपेयर नहीं कर सकते। हाँ, पर डजन को पर डजन से कर सकते हो, पर 240 को 240 से कर सकते हो, पर चॉकलेट को पर चॉकलेट से कर सकते हो, आंसर तीनों में सेम आएगा। तुमने डजन सबसे बेस्ट समझा कि cost price पर डजन, ये तो कोई मतलब ही नहीं। फिर cost price पर डजन दे रखी थी रुपीज़ नाइन, selling price अगर एक रुपए की एक चॉकलेट तो बारह की बारह हो गई, तो मनी मन नौ रुपए में डजन ला रहे, बारह में डजन बेच रहे, यानी तीन का profit over C P into hundred. एक सेकंड में आंसर आ गया thirty three and three three. तो आपको एक्सप्लेन करने के लिए इतनी सारी चीज़ें मैंने बताई, बाकी आपका आंसर बहुत ईजिली वहीं पे आ गया था। तो guys this is all about profit loss का कुछ बेसिक बातें। अब हम शुरुआत करेंगे अगले कंसेप्ट की जो आज के सेशन में हमारा इक्वली इंपॉर्टेंट है। आपने Profit समझा, Loss समझा, एसपी सीपी सब समझा, अब समझेंगे discount. और discount समझने के लिए आपको समझना होगा मार्क प्राइस भी, ठीक है। तो करें स्टार्ट, चलो गाइस। तो यस गाइस स्टार्ट करते हैं। देखो concept of percent discount and mark price. तो सबसे पहले तो आपको मार्क प्राइस समझना जरूरी है, क्योंकि मार्क प्राइस अब selling price से फैमिलियर हो, cost price से भी फैमिलियर हो, मार्क प्राइस से भी फैमिलियर हो, बस इसके नाम अलग अलग है, है ना। तो मार्क प्राइस को कई बारी देखो, मार्क प्राइस जिसको हम एमपी बोलेंगे, जैसे CP cost price, SP selling price, तो मार्क प्राइस यानी एमपी शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है। मार्क प्राइस के कई सारे नाम है। मार्क प्राइस को देखो एमआरपी भी बोला जाता है। अब एमआरपी वर्ड देख के आपको समझ ही गया होगा कि एमआरपी यानी जो टैग लगा होता है किसी भी प्रोडक्ट, कोई भी शर्ट जीन्स आप लेने जाते हो तो उस पर जो टैग लगा होता है दैट इज एमआरपी। तो इसको और क्या बोला जाता है, टैग लगा होता है तो टैग प्राइस भी बोला जाता है। मतलब क्वेश्चन में इसके क्या क्या नाम यूज होते हैं गाइस, मैं आपको सब बता रहा हूँ। तो MRP, tag price, list price, list मतलब एल I S T, हाँ लीस्ट यानी कम वाली प्राइस नहीं, ये तो सबसे ज्यादा वाली प्राइस होती है, list L I S T price जो लीस्ट में होती है, है ना। Catalogue price, catalogue price, then printed price, then quoted price, Q U O T E D, quoted price, ठीक है, तो ये कई सारे नाम है गाइज इसके, तो पढ़ लूँ एक बार वापस, मेरे हैंडराइटिंग तो आपको बेशक समझ में आती ही है, शानदार सुंदर, लेकिन फिर भी पढ़ लेता हूँ। So M R P, tag price, list price, catalogue price, printed price, quoted price, है ना, तो ये सारे इसके नाम है। तो एग्जाम, अब ये क्वेश्चन में अलग-अलग नाम यूज होते हैं, इसलिए मैंने आपको बताया, ये कोई जनरल नॉलेज का क्वेश्चन नहीं है। ये एग्जाम में कभी कभार क्वेश्चन में लिस्ट प्राइस मेंशन होता है, कैटलॉग प्राइस मेंशन होता है, तो आपको पता चाहिए नाम अनेक मीनिंग एक, वो है एमआरपी यानी मार्क प्राइस। तो गाइस जैसे थोड़ी देर पहले मैंने आपसे कहा था कि हम Profit और Loss percent जब तक क्वेश्चन कुछ नहीं बोलेगा हम सिर्फ किस पे अप्लाई करेंगे, ओनली ऑन सीपी। जब बोलेगा एसपी पे अप्लाई करो तो करेंगे। उसी तरह गाइज अब मार्क प्राइस जिसकी बात अभी मैं कर रहा हूं उस पर एक परसेंट हमेशा अप्लाई होता है, discount percent. जैसे मान लो आप एक शर्ट लेने चले गए बड़ी सी ब्रांडेड शॉप में जिसपे प्राइस टैग लगा हुआ था टू थाउजेंड, तो ये जो प्राइस टैग है उसको हम क्या बोलते हैं, मार्क प्राइस, टैग प्राइस, है ना। और लेकिन बाहर बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ था फ्लैट फोर्टी परसेंट ऑफ, है ना। अब यहाँ आपका कैलकुलेशन काम करो ना करो वहां बराबर करना शुरू हो जाता है, है ना, कि दो हज़ार का शर्ट है, फ्लैट फोर्टी परसेंट ऑफ, ये फोर्टी परसेंट ऑफ मतलब ही क्या होता है, discount, discount. तो फोर्टी परसेंट ऑफ टू थाउजेंड कितना हुआ, forty percent off two thousand eight hundred. तो आठ सौ का आपको खुला discount मिला, यानी बारह सौ क्या मिली उस बंदे को selling price. किस बंदे को, जिसकी शॉप थी, यानी जिसकी शॉप थी जो ये शर्ट बेचने निकाला था दो हज़ार का, वो दो हज़ार नहीं कमाया, उसका सेल दो हज़ार का नहीं हुआ, क्योंकि टू थाउजेंड तो उस पर सिर्फ क्या थी, एक दिखावा, प्रिंटेड प्राइस थी, टैग प्राइस थी, एमआरपी थी, लेकिन बाहर उसने ही खुद ने एक बड़ी ऑफर रखी थी फोर्टी परसेंट ऑफ। तो फोर्टी परसेंट ऑफ टू थाउजेंड आठ सौ माइनस करने के बाद कस्टमर ने उसको कितना पे किया, ट्वेल्व हंड्रेड। तो ट्वेल्व हंड्रेड बनी उसकी selling price. तो गाइज एक रिलेशन जस्ट थोड़ी देर पहले आपने देखा था cost price plus profit is selling price, एक रिलेशन और वापस आपने थोड़ी देर पहले देखा था cost price minus loss is selling price, और अब तीसरा रिलेशन आप देख रहे हो mark price minus discount is selling price. बस ये तीन चीजें दिमाग में फिट कर दो, ये तीन फैमिलीज, एक फैमिली किसकी है Profit की, एक फैमिली किसकी लॉस की, एक फैमिली किसकी discount की। टॉपिक का नाम क्या है, Profit Loss Discount. ये तीन फैमिली दिमाग में कर दो गाइज, आप कभी नहीं फंसोगे। ये तीन फैमिली और जो सबसे बेहतरीन अप्रोच मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, Assumption Approach. ये इतना तो वो कितना, पहले अजम्पशन की दुनिया बनाओ, उससे हमारी selling price क्या आ रही है, फिर एक्चुअल की selling price क्या है, कंपेयर करो तो ये इतना है, तो जो भी पूछा वो कितना, ठीक है। So CP plus profit is SP, CP minus loss is SP and mark price minus discount is SP. SP किसकी, उस बंदे की, शॉप वाले की, या हम हर चीज शॉप वाले की रिस्पेक्ट में देख रहे हैं, कस्टमर के रिस्पेक्ट में नहीं, बराबर। तो उसने कितने का इस इतने पे बेच के कितने का Profit कमाया, इतने पे बेच के कितने का लॉस कमाया, और इतना discount देके कितने पे बेचा, ये सब चीजें हम किसके रिस्पेक्ट में देख रहे हैं, शॉप ओनर। तो कम ऑन गाइस, देखो।
सिंपल सा एक एग्जांपल ले रहा हूं कि मान लो एक शर्ट है जो मैंने 150 में बेचा और वो बेचने के बेचते समय मैंने 20% का discount दिया था, मतलब 150 में मैंने कोई तो आर्टिकल बेचा, शर्ट बहुत सस्ता हो जाएगा, एक आर्टिकल 150 में बेचा और वो भी 20% discount देने के बाद। मैं शॉप ओनर हूँ, मैंने 20% का discount दिया अपने एक आर्टिकल पे, एक आइटम पे, और उसके बाद 150 में बेचा, यानी 150 क्या है मेरी एक्चुअल selling price है, वो भी 20% discount देने के बाद। तो बताओ मेरी मार्क प्राइस क्या रही होगी। अब तक आप कैसे क्वेश्चन कर रहे हो? अब तक आप ऐसे क्वेश्चन कर रहे थे जहां पे आपको selling price profit दिया, आपने सीपी निकाली, selling price लॉस दिया, आपने सीपी निकाली। यहाँ पे मैंने selling price और discount दिया और मार्क प्राइस पूछा है। जहां discount आया वहां मार्क प्राइस पिक्चर में आएगी, क्योंकि Profit और Loss के लिए जैसे cost price पिक्चर में आती है, क्योंकि Profit Loss सीपी पे अप्लाई होता है, discount percent हमेशा मार्क प्राइस पे अप्लाई होता है। यस गाइस, तो आप में से मन ही मन बाकी स्टूडेंट ने जो मिस्टेक कर दी होगी कि discount आपने इस पे निकाल लिया होगा कि सर देखो 20% ऑफ 150 30 रुपया, मतलब पक्का वो आर्टिकल कितने का रहा होगा, 180 का रहा होगा, तब जाके उसमें 30 रुपया, 20% ऑफ 150 30 रुपया discount देने के बाद 150 में बेचा। गलत गाइस, गलत। आपने जो 20% selling price पे निकाला ना, वो सबसे बड़ी गलती कर दी, क्योंकि थोड़ी देर पहले याद करो वो जो मैंने एग्जांपल दिया था, 2000 का शर्ट था, 40% का discount, वो 40% का discount आपने किस पे अप्लाई किया था, 2000 पे। 2000 उस पे टैग लगा हुआ था, आपने 40% का discount इस पे अप्लाई किया। तो यस, discount हमेशा मार्क प्राइस पे अप्लाई होता है। तो 40% 2000 पे अप्लाई किया बिल्कुल सही है, लेकिन ये 20% जो आपने selling price पे आप में से अगर किसी ने अप्लाई किया होगा तो गलत। अगेन यहाँ पर भी फॉर्मूला है, लेकिन अगेन फॉर्मूला से नहीं जाना है, इक्वेशन एक्स एज्यूम करके नहीं जाना है। Assumption approach is the best approach. थोड़ा आपको उसमें एक बार दो बार वीडियो देखो, एक बार होल्ड आ गया ना, सबसे बेस्ट आपको वही लगेगा। और टेढ़े टेढ़े क्वेश्चन को जहाँ फॉर्मूला फेल होता है वहाँ वो काम आ जाएगा। और इक्वेशन अप्रोच हमेशा लेंदी होता है, इसलिए वो तो मैं आपको बिल्कुल सलाह नहीं दूंगा। तो एनीवेज गाइस बताओ मुझे, तो यहाँ पे आपने क्या करना है, अगेन सेम चीज, आपको पता था Profit और Loss percent सीपी पे अप्लाई होता है और सीपी नहीं दिया था इसलिए आप 100 100 100 ले रहे थे। यहाँ आपको पता है कि discount percent mark price पे अप्लाई होता है और मार्क प्राइस ही नहीं दी, तो आप क्या लोगे, मार्क प्राइस को मन ही मन 100 ले लोगे। और आपने अभी एक इक्वेशन देखा, अभी एक फैमिली देखी कि mark price minus discount is selling price. तो discount कितना दिया है, 20%, किस पे अप्लाई करो, मार्क प्राइस पे। अगेन 100 एज्यूम करने का फायदा, तो 20% ऑफ 100 इज 20, तो 80 क्या मिला आपको, selling price, जो कि एज्यूम्ड selling price है। शुरुआत किससे की हमने, Assumption से। परसेंट जो एक्चुअल discount का है वो अप्लाई किया, 20% ऑफ 120, तो उससे हमें जो selling price मिली वो एज्यूम्ड मिली, बट इसको हम इससे रिलेट कर सकते हैं क्योंकि discount percent दोनों में सेम है। तो एज्यूम selling price 80 एक्चुअल में कितनी है, 150, तो एज्यूम मार्क प्राइस 100 एक्चुअल में कितना, सेम वही घिसी पीटी स्टोरी गाइस, बस इस कहानी के पात्र बदल गए। पहले सीपी था, वही चीज अब आप एमपी के साथ कर रहे हो, मार्क प्राइस के साथ।
और सब में कॉमन कौन है? selling price. यानी selling price एक ऐसी चीज़ है जिस पे ना Profit निकलता है, ना लॉस निकलता है, ना discount निकलता है। Profit Loss सीपी पे, discount एमपी पे। हाँ, जब तक क्वेश्चन कुछ ना बोले, अगर क्वेश्चन ने सामने से कुछ बोला है तो मैं हमेशा बोल रहा हूँ रिस्पेक्ट करो। हाँ? तो गाइस 80 अगर 150 तो 100 इज हाउ मच, तो 80x is equal to 15,000, cross multiplication के बाद 0 0 कटा, वन फिफ्टीन हंड्रेड अपॉन एट कितना आया 187.5। तो गाइज जो आप में से कोई सोच रहे थे ना कि मार्क प्राइस 180 रही होगी, गलत। मार्क प्राइस 187.5 रही होगी, उसका 20% निकाला होगा, माइनस किया होगा, तब जाके selling price बराबर आपको क्या मिली होगी 150। कम का। तो मार्क प्राइस को क्या क्या नाम क्वेश्चन यूज कर सकता है मैंने वो बताया। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात बताई, पहला रूल सीपी पर अप्लाई होता है Profit Loss, दूसरा रूल मार्क प्राइस पे अप्लाई होता है discount percent. तो जब जब मार्क प्राइस नहीं पता है 100 एज्यूम करो, इस तरह से जाओ, 100 माइनस यानी MP minus discount is SP, तो एज्यूम एसपी एक्चुअल में इतनी है, तो एज्यूम मार्क प्राइस एक्चुअल में कितनी, या एज्यूम discount एक्चुअल में कितना। सेम चीज़ आप discount के लिए भी कर सकते हो। मार्क प्राइस पूछी तो 100 इज हाउ मच, discount पूछा है तो 20 इज हाउ मच। समझ रहे हो? फिनिश, खत्म। और गाइस जैसे कि अभी हमने देखा कि discount percent हमेशा किस पे अप्लाई होता है, मार्क प्राइस पे। तो कभी कभार अगर क्वेश्चन discount percent निकालने बोलेगा भी, जैसे profit perent आप सीपी पे अप्लाई करते हो, loss percent भी सीपी पे, इसलिए आप बेस प्राइस आपने क्या ली थी, सीपी सीपी ली थी, लेकिन discount percent किस पे अप्लाई होता है, मार्क प्राइस पे। तो यहाँ बेस प्राइस होगी हमेशा मार्क प्राइस। ऑफकोर्स discount के परसेंट निकालना है तो न्यूमरेटर में discount, जिसके भी परसेंट निकालना है न्यूमरेटर में वो होता है, अपॉन discount के लिए हमेशा मार्क प्राइस और इंटू 100। जैसे यहाँ profit perent में Profit था, loss percent में लॉस था, लेकिन बेस प्राइस सीपी थी, यहाँ एमपी है। That's it. Come on guys, आते हैं क्वेश्चन पे फटाफट देखो। अब ऐसे क्वेश्चन देखो कितने easy. A dozen pairs of gloves, dozen मतलब 12 pairs of gloves quoted at rupees 80। मैंने कहा ना कोटेड प्राइस मतलब ही क्या, मार्क प्राइस। तो आपको मार्क प्राइस 80 दे दी है, वो भी एक नहीं दो नहीं बल्कि 12 पेयर की। लेकिन ये तो सिर्फ मार्क प्राइस है, आगे discount भी दिया है, are available at the discount of 10%। तो देखो यहाँ discount भी है, तो discount कितना 10%, और discount किस पे अप्लाई होता है, मार्क प्राइस पे, और मार्क प्राइस आपके पास है 80, तो सीधा अप्लाई कर दो 10% ऑफ 88, 72 मिला एक्चुअल selling price आपको, वो भी डजन की। तो गाइज डजन यानी 12 पेयर अगर आप 72 रुपए की बेच रहे हो तो selling price पर पेयर कितनी, 12 पेयर अगर 72 की है, 72 की है तो एक पेयर कितने की, सो 12 पेयर अगर 72 की है तो एक पेयर कितनी हो जाएँगी गाइज, रुपीज 6 पर पेयर। तो एक पेयर ऑफ ग्लो आप बेच रहे हो रुपीज 6 का। तो आपको क्वेश्चन बोल रहा है how many pairs of gloves can be bought at rupees 24। बच्चा भी बता देगा कि एक पेयर 6 रुपए की है तो 24 रुपए में आप कितनी पेयर लोगे, 4 पेयर्स।
हलवा क्वेश्चन। सिर्फ आपको उसने कोटेड प्राइस ये वर्ड यूज़ किया था, समझ जाना था मार्क प्राइस है 80, जो कि discount है 10% माइनस किया 72 मिली एक्चुअल selling price उस बंदे की, लेकिन एक डजन के लिए, 12 के लिए। तो 12 पेयर्स के लिए बहत्तर, सेवेंटी टू रुपीज़, तो एक पेयर के लिए कितना, 6 रुपीज़, तो एक पेयर का 6 रुपये, तो 24 में कितना लेगा, 4 पेयर। अरे खत्म करो यार। Next, what price should a shopkeeper mark, what price should a shopkeeper mark, यानी mark price question mark on an item costing cost price. देखो अब ऐसे क्वेश्चन में अब यहाँ पे देखो चीजें बढ़ गई है, CP, mark price, SP, profit, loss, discount सब अब मिक्स हो सकता है, कोई टेंशन नहीं। ऐसे क्वेश्चन में बस गिवन डेटा लिखो और फैमिलीज बनाओ। याद है ना मैंने आपको 3 फैमिली बताई, एक Profit की, एक Loss की, एक Discount की। CP plus profit is SP, CP minus loss is SP and mark price minus discount is SP. पहले तो पूरा डेटा समझ लो क्या क्या गिवन है और बराबर उसको जिसको उसके उसके फैमिली में डालो। कैसे देखो ध्यान दो, मार्क प्राइस निकालना है, कॉस्टिंग दे दी है 174, टू गेन, गेन मतलब क्या, profit 25% after allowing a discount, सब चीजें लिख लो बस और अब फैमिली बनाओ। अब मुझे बताओ इसमें से कौन किसकी फैमिली है, इन दोनों की एक फैमिली है, याद है ना, CP plus profit is SP. ये आपको सब करके दिखा रहा हूँ, जैसे होल्ड आएगा आप खुद मन ही मन करना शुरू करोगे। और इन दोनों की एक फैमिली है, क्या है, mark price minus discount is SP. Guys जब जो जो चीज़ आपके पास है वो डायरेक्ट रखो। Cost price 174 है और Profit दिया है 25%, तो 25% मतलब ही क्या होता है, परसेंटेज टॉपिक हाल ही में आपने देखा है 1/4, और Profit perent किस पे अप्लाई होता है, डायरेक्ट सीपी पे। तो सीपी हमारे पास है, उसका 1/4 ले लो, तो इसका 1/4 कितना हुआ, 43.5, बराबर 1/4 कितना हुआ, 43.5। डाउट गाइस, बराबर। तो यस, अब इनको अगर मैं ऐड कर दूं तो कितना हुआ, seven one two point two one seven point five. ये क्या मिला आपको, देखो cost price क्वेश्चन ने एक्चुअल दी थी, तो selling price भी आपको जो मिली ये क्या है, एक्चुअल वाली। मतलब अब तक आपको एक्चुअल selling price दी, अ, अ, दी होती थी, Profit या Loss percent दिया होता था और आपको सीपी निकालने बोला होता था, तो आप वही करते थे, अजम्पशन वाली निकालते थे, एक्चुअल से कंपेयर करते थे, ये इतना वो कितना। अब यहाँ पे उसने आपको डेटा दिया है, उससे एक्चुअल selling price भी आपने निकाली। अगेन मार्क प्राइस आपके पास है नहीं, मार्क प्राइस तो आपको निकालना है, लेकिन discount percent है, तो discount percent अप्लाई करने के लिए आपको मार्क प्राइस कुछ तो लेनी होगी ना, क्योंकि अभी मैंने बताया discount percent किस पे अप्लाई होता है, सिर्फ मार्क प्राइस पे। तो 25% ऑफ 100 कितना हुआ, 25 माइनस करने के बाद 75, ये हमें क्या मिली, अगेन एज्यूम्ड selling price.
अब तक वो एक्चुअल दिया होता था, अजम्पशन की आप निकालते थे और यूनिटरी से कंपेयर करते थे। इस बार आपने क्या किया, सिर्फ एक्चुअल भी आपने निकाला cost price और Profit के जुगलबंदी से, इस फैमिली से, जहाँ पे एक्चुअल cost price था आपके पास, इसलिए एक्चुअल selling price मिला Profit अप्लाई करने के बाद, और Assumption भी आपने निकाला discount और मार्क प्राइस के जुगलबंदी से। इस बार आपके पास मार्क प्राइस नहीं था तो आपने एज्यूम किया, इसलिए आपको selling price भी एज्यूम्ड मिली। तो खत्म। एज्यूम्ड selling price कितनी है दोस्तों? एज्यूम्ड selling price है 75, जो एक्चुअल कितनी है 217.5। ये एज्यूम selling price या एक्चुअल selling price? तो पूछा क्या मार्क प्राइस is how much, तो assumed mark price 100 is actual में how much. Cross multiply करो, खेल खत्म। देखो 75x is equal to ये 100 मल्टीप्लाई करेगा तो सबसे पहले एक डेसिमल तो चला गया और एक जीरो एक्स्ट्रा, और ये 75 यहाँ से उठ के इधर डिवाइड हो जाएगा। बस अब इससे डिवाइड कर लो यार, क्या कर सकते हो आप। 25 थ्री ज़ार, 25 एट ज़ार, then 7 and 0। 870 को 3 से डिवाइड कर सकते हैं, यस, 290 is the answer. Answer क्या बना? 290। चमका क्या एवरीवन, बहुत ईजी है ऐसे क्वेश्चन। यहाँ पे अब देखो चीज़ें बहुत ज़्यादा एक साथ में आ गई अब, cost price भी, मार्क प्राइस भी, discount भी, Profit भी, बट कोई टेंशन नहीं, सब डेटा को समझो और बराबर उसकी उसकी फैमिली बनाओ। इन दोनों की एक फैमिली बनती है, इन दोनों की बनती है। यहाँ पे सब चीज़ें गिवन थी इसलिए एक्चुअल selling price मिली, यहाँ पे हर चीज़ें एज्यूम करनी पड़ी इसलिए एज्यूम selling price मिली, और लास्ट में वो ये इतना तो वो कितना, भाई समझ रहे हो, समझ रहे हो ना? एक बार वापस बता रहा हूँ आपको, मार्क प्राइस पूछा था, cost price दे दिया था 174, profit perent दे दिया था 25% और discount percent भी दे दिया था 25%। बात को समझना। तो आपने क्या किया, cost price 174 में एक्चुअल 25% ऐड किया, जो कि कितना होता है 43.5, जो आपको मिला 217.5, ये आपको क्या मिला selling price एक्चुअल, क्योंकि ये भी एक्चुअल था, उस पर ये भी एक्चुअल आया, इसलिए ये भी आपको एक्चुअल मिला। फिर मार्क प्राइस आपने 100 ली, उसमें discount माइनस किया 25% ऑफ 125, 75 आपको क्या मिला? ऑफ कोर्स ये Assumption था, ये भी Assumption में आया, ये भी Assumption में आया। तो आपके पास selling price Assumption वाली भी है और एक्चुअल वाली भी है। तो एज्यूम selling price 75 अगर 217.5 है तो एज्यूम cost price 100 एक्चुअल में कितना, sorry assume, uh, mark price 100 actual में कितना। सॉल्व किया, आंसर आ गया गाइस। कम ऑन, इसी तरीके से करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a shopkeeper mark the price. देखो इस बार मार्क पता है, इस बार मार्क प्राइस पता है, कोई बात नहीं, डेटा लिख लो। Mark price is rupees eighty, find the cost price. Cost price पूछिए, कोई पिछले क्वेश्चन से बिल्कुल अलग। पिछले क्वेश्चन में cost price दी थी, एमपी पूछा था, इस बार एमपी दिया है, cost price पूछा है। If after allowing the discount दे दिया है टेन परसेंट, ही स्टिल गेन, Profit दे दिया है बीस percent on the cost price. Of course gain हमेशा cost price पे ही होता है, Profit cost price पे ही होता है। तो अब यहाँ पे किसकी फैमिली बनी, इन दोनों की फैमिली बनेगी। मार्क प्राइस माइनस discount आपको एक्चुअल एसपी मिलेगा, क्योंकि मार्क प्राइस एक्चुअल में पता है, discount एक्चुअल में अप्लाई करना, तो एक्चुअल एसपी मिलेगा। और इन दोनों से आपको एज्यूम्ड एसपी मिलेगा, क्योंकि सीपी एज्यूम करना होगा, फिर Profit अप्लाई करोगे तो एज्यूम एसपी मिलेगा और खत्म। एज्यूम एसपी एक्चुअल में इतना, तो एज्यूम cost price एक्चुअल में कितना, फिनिश। तो देखो मार्क प्राइस एटी, उसमें discount कितना दिया है टेन परसेंट, तो टेन परसेंट ऑफ एटी कितना हुआ एट सेवेंटी टू मिला आपको actual selling price. Now cost price मैं ले लेता हूँ हंड्रेड एज्यूम किया, तो इसमें Profit कितना दिया है आपको ट्वेंटी परसेंट, तो Profit हमेशा ऐड करते हैं, तो वन ट्वेंटी क्या मिला आपको एज्यूम selling price. तो हो गया यार, इन दोनों को रिलेट कर दो। एज्यूम selling price one twenty, actual में सेवेंटी टू है, तो आपको cost price बोला है, तो एज्यूम cost price हंड्रेड, एक्चुअल में कितना, फिनिश। सॉल्व करना, सिक्सटी आंसर आपको मिल जाएगा। तो देखो ये x is equal to seventy two hundred और वन ट्वेंटी जो x को मल्टीप्लाई करेगा इधर डिवाइड हुआ, जीरो जीरो कटा, ट्वेल्व सिक्स आर सेवेंटी टू, जीरो एक्स्ट्रा, तो सिक्सटी इज द आंसर। कुछ नहीं है भाई, एक बार कंसेप्ट समझ गया, बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह था, सिर्फ उल्टा था। इस बार एसपी, सॉरी सीपी निकालना था, एमपी दिया था। पिछले एग्जांपल में एमपी निकालना था, सीपी दिया था, बात वही थी। Come on guys. Now a shopkeeper buys an article for rupees four hundred, तो बाइज यानी cost price दे दिया four hundred. Marks it for sale at a price that gives him eighty percent profit on the cost. फिर उस पर देखो मार्क्स इट फॉर सेल, इस वर्ड पे पूरा फोकस करो। चार सौ का एक आर्टिकल लाता है और उसकी मार्क प्राइस डिसाइड कैसे करता है, ऐसी मार्क प्राइस, मार्क प्राइस यानी थप्पा, टैग, प्रिंटेड प्राइस, ऐसी प्राइस उस पर वो प्रिंट करता है जो उसको एटी percent profit दे। यानी गाइस मार्क प्राइस हम निकाल सकते हैं सीधा चार सौ पे एटी percent profit, तो चार सौ का एटी परसेंट कितना होता है थ्री ट्वेंटी। परसेंटेज टॉपिक आप देखे हो तो एटी परसेंट ऑफ फोर हंड्रेड निकाल लेना, बराबर थ्री ट्वेंटी मिलेगा। तो इतनी वो मार्क प्राइस रख देता है। कंडीशन दी है क्वेश्चन ने इस बार, इस बार एक कंडीशन दी कि एक बंदा अपनी मार्क प्राइस कैसे डिसाइड करता है, जितने का भी वो आइटम लाता है, जिस भी कॉस्ट का वो आइटम लाता है, उसका सीधा एटी परसेंट बढ़ा देता है, है ना। तो चार सौ का अगर कोई आर्टिकल है तो उसका एटी परसेंट थ्री ट्वेंटी ऐड करके सेवन ट्वेंटी का उसने क्या लगा दिया, टैग, ठीक है। बट ये दिखा हुआ है क्योंकि जब मार्क प्राइस है तो फिर discount भी पिक्चर में आएगा। तो देखो, तो मार्क प्राइस मिली सेवन ट्वेंटी, जो कि एटी परसेंट उसको दे रहे हैं उसके कॉस्ट पे, बट दिए एटी परसेंट एक्चुअल Profit नहीं है। इनफैक्ट पूरा क्वेश्चन पढ़ लिए होंगे तो एक्चुअल Profit तो क्वेश्चन ने आपको निकालने बोला है।
ये तो कौन सा Profit है? 80 परसेंट सिर्फ दिखावे वाला, शो ऑफ कि देखो 720 का आइटम है मेरा, हालांकि लाया था 400 का, 80 परसेंट बढ़ा दिया, 720 का टैग लग गया। लेकिन अब जैसे कस्टमर उसके पास आता है, he however gives the 15% discount. Customer जैसे उसके पास आता है उसके साथ वो discount discount खेलता है। और discount किस पे अप्लाई होता है? मार्क प्राइस। देखो मार्क प्राइस आपके सामने है, कितना है? 15% का discount, और मार्क प्राइस की एक्चुअल वैल्यू 720, इस पे अप्लाई कर दो तो इसका 10% कितना होता है? 72। तो 15% मतलब क्या होगा? 10% का जो आया है वैल्यू 72, उसका भी आधा और ऐड कर दो, तो 10% 72 और 15 है ना, तो और 5%, तो 72 अगर 10% है तो इसका आधा यानी 5%, दोनों का एडिशन 108। तो 108 माइनस करने के बाद 612 क्या मिली? Selling price. तो एक्चुअल में उसने 720 में नहीं बेचा, एक्चुअल में कितने में बेचा? 612, बट लाया कितने का था? 400 का। तो बंदा फिर भी Profit में है ना, 400 का लाया था, 612 में बेचा, तो selling price minus cost price is profit. ये तो हमने स्टार्टिंग में सीखा है, selling price minus cost price क्या होता है? Profit होता है। तो 212 के Profit में बंदा। तो क्वेश्चन वही चीज़ पूछ रहा है, find his actual percent profit. तो percent profit हम कैसे निकालते हैं? Profit upon CP into hundred. Profit है ये, सीपी है ये, इंटू हंड्रेड, तो जीरो जीरो कटा, और four five are four three are, fifty three percent is the answer. Fifty three percent is the answer. आप इस क्वेश्चन को Successive परसेंटेज से भी सॉल्व कर सकते थे। अगर आप में से किसी के दिमाग में आ रहा है सर क्या है Successive से होगा, होगा, ठीक है, लेकिन अभी मैं Successive परसेंट सब चीज़ें मैं परसेंटेज टॉपिक में बता चुका हूँ आपको। अभी हम इसको एक अलग ढंग से कर रहे हैं, इसलिए मैं उसी तरीके से आपको बता रहा हूँ। तो यस, जिसका Successive परसेंट से आया होगा वो भी सही है बिल्कुल। 400 को पहले 80% बढ़ा दिया होगा, तो मैंने कहा है Successive परसेंट में जितने से भी बढ़ाना है वो क्या होता है हमेशा उतना 100 में ऐड करो। फिर 15% का discount, discount हमेशा क्या करता है, चीज़ों को कम करता है, तो discount यानी 100 को 15 से कम करो, 85%, ये आपको मिलेगा selling price. तो ये selling price मिलेगा आपको 612 बराबर, यानी 212 का Profit. तो अब इसके बाद profit percent उसी तरह निकाल लो, profit upon CP into hundred. तो जिसका Successive परसेंट से आया है वो भी सही है, और जिसको मैंने अपना सिंपल तरीका बताया कि भाई 400 का सीपी है उसमें 80% ऐड करके 620 क्या हुआ आपका मार्क प्राइस। अब उसमें 15% का discount, तो 720 का 15% होता है 108, तो माइनस करने के बाद 612 में बेचा, 400 का लाया 612 में बेचा, वही बात है, 212 का profit percent में निकाल लो। तो गाइज ये क्वेश्चन हमने किया और डिक्टो सेम लॉजिक पे ये क्वेश्चन है जो आपके लिए आज के लेक्चर का फर्स्ट होमवर्क। अगेन इस होमवर्क में जो टॉप 3-4 स्टूडेंट है जिन्होंने फटाफट आंसर दिए उनका नाम मैं मेंशन करूंगा नेक्स्ट क्लास में।
जैसे कि आज शुरुआत में मैंने चार नाम मेंशन किए थे। तो गाइज ये आपके लिए होमवर्क वन है, बिल्कुल पिछली क्वेश्चन की तरह ख़त्म करो इसको। नाउ शुरुआत करते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन। तो चंद प्रैक्टिस क्वेश्चन देखेंगे और ये टॉपिक फिनिश। कुछ नहीं इसमें, यही अप्रोच सीख लो, ये टॉपिक आपके जेब में। कम ऑन गाइज। अब देखो ऐसे बड़े बड़े क्वेश्चन भी जो अगर इक्वेशन से जाओ, फॉर्मूला तो फेल है, इक्वेशन से जाओ तो और टफ लगेगा, लेकिन अजम्पशन से देखो कितना ईजी होगा, ध्यान देना। Find the selling price of the watch, selling price of the watch, ये क्वेश्चन मार्क है finally. If two salesman claim to make twenty percent profit each, देखो इस बार एक वॉच, एक ही टाइप की वॉच दो सेल्समैन बेच रहे हैं, दो सेल्समैन, और दोनों ने कितने percent profit का दावा किया है। पहला वाला भी बोल रहा है मेरे को बीस percent profit हुआ, दूसरा वाला भी बोल रहा है बीस परसेंट का Profit हुआ है। If two salesman claim to make twenty percent profit each, दोनों ने बीस परसेंट का दावा किया है। One calculating on cost price while another calculating on selling price. भाई साहब देखो मैंने कहा है आपसे जब तक क्वेश्चन नहीं बोलेगा आप Profit हमेशा सीपी पे निकालोगे, लेकिन क्वेश्चन ने बोला तो रिस्पेक्ट करो। तो यहाँ ऐसा हो रहा है, यहाँ एक बंदा तो जो है, चलो मैं मान लेता हूँ फर्स्ट वाला, पहला वाला वो है जो हमें, जो पूरी दुनिया कर रही है वही कर रहा है, गो विद द फ्लो, अपना Profit कैलकुलेट करता है ऑन सीपी, cost price, जो हम हमेशा करते हैं। लेकिन दूसरा वाला जो है ना ये थोड़ा टेढ़ा है, ये अपना Profit कैलकुलेट करता है ऑन selling price. तो फिर इसको रिस्पेक्ट दो। सेकंड वाले का Profit आप हमेशा selling price पे अप्लाई करो, फर्स्ट वाले का सीपी पे। अब दोनों ने बोला है कि बीस बीस परसेंट का फायदा हुआ है, लेकिन दोनों अलग अलग अमाउंट पे निकाल रहे हैं, तो डेफिनेटली दोनों में डिफरेंस आएगा, है ना। तो दोनों में डिफरेंस आएगा। तो क्वेश्चन बोल रहा है the difference in the profit earn is rupees one sixty, और वो एक्चुअल डिफरेंस आपको वन सिक्सटी दे दिया है। ये एक्चुअल हिंट आपको दे दी है जो एंड में काम आएगी। And selling price being same on both the, in both the cases, भाई ये सबसे बड़ी हिंट है। selling price आपको क्वेश्चन ने निकालने बोला है, मेन क्वेश्चन वही है, फाइंड द selling price. अब आप ये सोच रहे होंगे सर selling price इसकी निकालें या इसकी, कोई टेंशन नहीं, दोनों की सेम है, वो क्वेश्चन ने लास्ट में बोल दिया, selling price being same in both the cases. तो खत्म। अब आपको क्या करना है गाइस, अगेन ये क्या कर रहा है, ये तो वही कर रहा है जो पूरी दुनिया कर रही है ना, यानी अपना Profit किस पे निकाल रहा है, सीपी पे। और सीपी पे जब Profit निकालना है तो हम कैसे करते हैं, सीपी को हंड्रेड ले लेते हैं, उस पर Profit ट्वेंटी परसेंट कैलकुलेट किया हमने, जो कि एक सौ बीस क्या है हमारी एसपी, selling price, समझ रहा है। अब गाइज उसने आपको क्या बोला है, selling price remain same in both the case, तो यहाँ पर भी selling price कितनी आएंगी, एक सौ बीस। सबसे शानदार हिंट मैंने कहा ना एंड में दिया है, selling price remain same. तो अगर ये selling price, ये selling price कैसे आई, हंड्रेड सीपी लिया, जो हम अक्सर करते हैं क्योंकि ये बंदा वही कर रहा है, अपना Profit सीपी पे निकाल रहा है। तो उसका Profit है बीस परसेंट, जो क्वेश्चन ने बोला है दोनों का ट्वेंटी परसेंट है, तो इसका ट्वेंटी परसेंट सीपी पे निकाला, ट्वेंटी ऐड करके वन ट्वेंटी selling price मिली। बट selling price अगर दोनों में सेम है तो आपको इसकी भी selling price कितनी लेनी होगी, वन ट्वेंटी। तो फिर इसका Profit कितना आएगा? और ये तो अपना Profit जो है ये किस पे निकालता है, selling price पे। तो यार देखो selling price पता है वन ट्वेंटी, उसका बीस परसेंट निकाल लो, तो रुपीज ट्वेंटी फोर, दस परसेंट बारह होता है तो बीस परसेंट ट्वेंटी फोर। तो आपके हिसाब से अब दोनों के Profit में डिफरेंस क्या है, ये क्या है? सेम वही चीज हुआ ना, ये पूरी दुनिया आपकी किसकी हुई, Assumption की। आपने दोनों का profit percent क्वेश्चन ने दिया था बीस बीस परसेंट, एक सीपी पे निकालता है एक एसपी पे, वो आपने मान लिया फर्स्ट वाला सीपी सेकंड एसपी। तो फर्स्ट वाला अगर सीपी पे निकालता है तो ये आपने एज्यूम किया let cost price is hundred plus profit percent twenty, क्योंकि ये सीपी पे निकाल रहा है तो इसका बीस परसेंट, एक सौ बीस selling price. फिर क्वेश्चन ने बोला है दोनों की selling price सेम है तो इसकी भी selling price बस एक सौ बीस लेनी ही पड़ेगी, दोनों की सेम है। और ये अपना Profit निकालता है एसपी पे, तो twenty percent of one twenty is what, twenty four. तो दोनों के Profit में डिफरेंस कितना आया गाइस, दोनों के Profit में मुझे बताओ डिफरेंस कितना आया। इसका Profit है ट्वेंटी, इसका Profit है ट्वेंटी फोर, तो एज पर your Assumption दोनों में डिफरेंस कितना है चार, लेकिन क्वेश्चन के हिसाब से दोनों में डिफरेंस कितना है वन सिक्सटी, तो खत्म। Assumption के हिसाब से डिफरेंस फोर एक्चुअल में वन सिक्सटी के बराबर है। तो find the selling price, selling price assumption के हिसाब से कितनी आई है वन ट्वेंटी, एक्चुअल में किसके बराबर, फिनिश फिनिश। तो x is equal to one sixty into one twenty, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन और फोर जो x को मल्टीप्लाई कर लेगा इधर डिवाइड किया, तो देखो फोर फोर ज़ार, तो ट्वेल्व, ये देखो वन ट्वेंटी इंटू फोर्टी, तो ट्वेल्व फोर ज़ार फोर्टी एट और दो जीरो एक्स्ट्रा, तो forty eight hundred is the answer. चमका क्या, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। और मैं बोल रहा हूँ ना, ये अगर जनरल मेथड से करने जाते तो थोड़ा हेवी जाता कन्वेंशनल मेथड से, लेकिन इससे एकदम ईजी हलवा। फर्स्ट वाला वापिस देख लो, फर्स्ट वाला सीपी पे निकालता है, ठीक है, तो ऑन सीपी, सेकंड वाला ऑन एसपी। फर्स्ट वाला जो सीपी पे निकालता है तो इसका cost price हंड्रेड एज्यूम किया, दोनों ने बोला है बीस परसेंट का Profit हुआ है, ठीक है, तो इसका ट्वेंटी percent profit कितना हुआ, ट्वेंटी ही हुआ, तो एक सौ बीस मिले हमें selling price. क्वेश्चन ने बोला है selling price सेम है, तो इसकी भी selling price क्या लेनी होगी, एक सौ बीस। तो ये जो अपना बीस परसेंट निकाल रहा है एसपी पे, तो ये कितना हुआ, Profit twenty four, twenty percent of one twenty कितना, ट्वेंटी फोर। तो पहले वाले को कितना Profit हुआ है, ट्वेंटी रुपीज़। देखो ये Profit ऐड किया ना आपने, और ये ट्वेंटी फोर, तो दोनों का डिफरेंस चार है, जो क्वेश्चन के हिसाब से वन सिक्सटी है। तो selling price is how much, find selling price बोला है ना आपको, जो कितना है one twenty, one twenty is how much. Cross multiplication के बाद आंसर मिला forty eight hundred. Come on guys, next question.
तो ये देख लो, मस्त क्वेश्चन है। अब ये यार one fifth of the commodity is sold at twenty five percent profit. कितनी तो भी कमोडिटी हमने लाई थी उसका वन फिफ्थ हमने बीस परसेंट पच्चीस percent profit में बेचा। One fourth is sold at तीस percent profit and the rest यानी बच गया जो भी कमोडिटी का है, वन फिफ्थ हो गया, वन फोर्थ हो गया, बचा हुआ सारा बीस percent profit पे बेच दिया। If the total profit is rupees ninety four then find the value of the commodity. तो जो टोटल कमोडिटी मैंने लाई थी उसकी टोटल वैल्यू कितनी, जो टोटल कमोडिटी लाई थी उसकी टोटल वैल्यू कितनी। तो गाइस देखो ऐसे क्वेश्चन में जब आपको वन फिफ्थ लेना है, वन फोर्थ लेना है, तो अगेन ऐसी क्वांटिटी एज्यूम करो। ये क्या है, वन फिफ्थ मतलब क्या है, इस टोटल कमोडिटी का एक क्वांटिटी का फ्रैक्शन है वन फिफ्थ, फिर वन फोर्थ भी उसी क्वांटिटी का फ्रैक्शन है। तो ऐसी कमोडिटी लो, लेने के लिए दस भी ले सकते हो, लेकिन फिर उसका वन फोर्थ डेसिमल में आ जाएगा। तो ऐसी वैल्यू लो जो फाइव से भी डिविजिबल है, ये चीज़ मैंने रेशियो से आपको बताते आ रहा हूँ, जो फोर से भी डिविजिबल है। तो मैं एज्यूम कर लेता हूँ कि टोटल क्वांटिटी मैंने लाई ट्वेंटी के जी या ट्वेंटी आइटम्स, और वो भी एट रुपीज हंड्रेड ईच, है ना, एट रुपीज हंड्रेड ईच बोलो या एट रुपीज हंड्रेड पर आइटम। तो मैंने बीस आइटम लाए, ट्वेंटी आइटम, और उसकी cost price क्या है, एट रुपीज हंड्रेड ईच। तो टोटल वैल्यू कितनी हुई, टोटल वैल्यू ऑफ कमोडिटी कितनी हुई? अगर मैं बीस ला रहा हूँ, वो भी सौ सौ रुपए का एक, यानी दो हज़ार। ये मेरे अजम्पशन की दुनिया, देखो अजम्पशन से हर क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। तो उसने वन फिफ्थ वन फोर्थ बोला है, तो मैंने ऐसी वैल्यू एज्यूम कर ली क्वांटिटी की जिसका वन फिफ्थ वन फोर्थ निकालना ईजी। सर हम हंड्रेड ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हो यार, वैसे तो टेन भी ले सकते हो, है ना, वैसे तो चाहे तो sixty, ten, twenty five, twelve, three, four जो लेना है लो, लेकिन उससे काम बढ़ेगा, है ना। ऐसी वैल्यू लो जो इन दोनों का कॉमन मल्टीपल और वो उसमें भी सबसे छोटी लो, आपका कैलकुलेशन कम होगा। तो फाइव और फोर का कॉमन मल्टीपल ट्वेंटी, तो मैंने ले लिया ट्वेंटी। हाँ, लेकिन cost price मैंने हंड्रेड ही ली। Cost price hundred each item की cost price हंड्रेड क्यों ली? क्योंकि आगे परसेंट भी तो अप्लाई करना है, तो हंड्रेड हमेशा बेस्ट होता है उसके लिए, परसेंट सीपी पे अप्लाई होता है। तो मैंने क्या एज्यूम किया अब तक कि मैंने बीस आइटम परचेस किए हैं, वो भी रुपीज हंड्रेड पर आइटम के cost price से। तो टोटल वैल्यू ऑफ कमोडिटी मेरी कितनी हुई, ट्वेंटी इंटू हंड्रेड, टू थाउजेंड। अब देखो बेचने की बारी, ये तो बस लाए हैं, अब बेचेंगे। अब वो बोल रहा है कि वन फिफ्थ, तो आप ही बता दो ट्वेंटी का वन फिफ्थ कितना होता है, फोर आइटम। और वो मैंने कितने Profit में बेचे, at twenty five percent profit. One fifth of the item मैंने बेचे हैं at twenty five percent of the profit. तो ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ हंड्रेड क्या होता है, ट्वेंटी फाइव। ये तो फायदा हंड्रेड एज्यूम करने का। तो ये जो वन फिफ्थ आइटम है, इस पे पर आइटम वन फिफ्थ ऑफ ट्वेंटी कितना है, चार। उस पे मैंने कितना Profit कमाया, पच्चीस रुपया पर आइटम। तो टोटल Profit मेरा कितना हुआ, हंड्रेड, हंड्रेड। फिर देखो one fourth of the item, अब वन फोर्थ ऑफ ट्वेंटी कितना हुआ, पाँच, और उस पर कितना Profit कमाया, थर्टी परसेंट का। अगेन थर्टी ऑफ हंड्रेड कितना होता है, रुपीज़ थर्टी। तो ये मेरा टोटल, ये तो एक आइटम पे थर्टी रुपीज़ ना, ऐसे पाँच आइटम बेचे, वन फोर्थ ऑफ ट्वेंटी यानी पाँच, तो ये मेरा Profit कितना हुआ एक सौ पचास का। एंड द रिमेनिंग, मुझे बताओ चार आइटम यहाँ गए, पाँच यहाँ चले गए, नाइन आइटम खत्म, टोटल कितने थे बीस, बीस में से नौ गए, बचे कितने इलेवन आइटम। और वो मैंने रेस्ट, रेस्ट मतलब बचे हुए सारे, यानी ग्यारह है मेरे हिसाब से, इलेवन, वो मैंने बीस percent profit, अगेन बीस परसेंट ऑफ हंड्रेड ट्वेंटी, तो कितना हुआ दो सौ बीस। तो गाइज पहले चार आइटम पे पच्चीस रुपया ईच के हिसाब से सौ रुपया Profit कमाया, अगले पाँच आइटम पे थर्टी ईच के हिसाब से वन फिफ्टी कमाया, और रिमेनिंग इलेवन पे ट्वेंटी रुपीज ईच के हिसाब से कितना Profit कमा लिया दो सौ बीस। तो मेरा इस पूरे ट्रांजैक्शन में, इस एंटायर ट्रांजैक्शन में टोटल Profit कितना हुआ फोर सेवेंटी। बट ये फोर सेवेंटी Profit तो किसके हिसाब से, एज पर माय अजम्पशन, ये मेरी पूरी अजम्पशन की दुनिया, तो मेरे हिसाब से फोर सेवेंटी Profit जो क्वेश्चन के हिसाब से एक्चुअल में कितना है, क्लियर बोला है इफ टोटल Profit, देखो टोटल बोला है रुपीज नाइन्टी फोर, मेरे हिसाब से फोर सेवेंटी अगर नाइन्टी फोर है तो total value of the commodity, जो टोटल वैल्यू मैंने लाई थी दो हज़ार खर्च करके, वो एक्चुअल में कितना, दो हज़ार तो अजम्पशन है, एक्चुअल में कितना। गाइज अगेन देखो ये फोर्टी सेवन का डबल है, बस एक जीरो आपने कम लिया है यहाँ पे, मतलब ये एक जीरो को आपने शहीद कर दिया, तो यहाँ भी एक जीरो को शहीद करो और दो सौ का डबल ले लो, चार सौ, four hundred is the answer. चाहे तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लेना है तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लो, ये फोर सेवेंटी नाइन्टी फोर के बराबर है तो टू थाउजेंड कितना, तो देख लो four seventy x is equal to ninety four into two thousand, तो ये देखो एक जीरो एक जीरो वैसे ही शहीद होंगे, फोर्टी सेवन का डबल नाइन्टी फोर, तो यहाँ क्या बचा x two into two hundred चार सौ। वही आंसर आना है, वही आंसर आना है, एकदम इजी। क्लियर है गाइस? बहुत आसान क्वेश्चन था, मतलब इस क्वेश्चन से बहुत बेहतरीन चीज सीखी आपने कि इस बार क्वांटिटी भी एज्यूम करना पड़ा। अब तक तो भी सीपी और एमपी एज्यूम कर रहे थे, ऐसे क्वेश्चन झलकी है बस, झलकी, पिक्चर तो बाकी है। तो बट इसी अप्रोच से जाओगे तो बड़े-बड़े पिक्चर, बड़े-बड़े कैट के क्वेश्चंस भी कर सकते हो, Assumption Approach. तो टोटल क्वांटिटी मैंने ले लिया, अगेन क्यों लिया ट्वेंटी, जिसका वन फिफ्थ भी इजी वन फोर्थ भी इजी, और वो मैंने लाया रुपीज़ हंड्रेड ईच, ये मान ली cost price पर आइटम की, तो टोटल वैल्यूएशन कितनी हो गई सौ रुपया इंटू ट्वेंटी दो हज़ार। ठीक है, अब इसको बेचना है तो बेचा मैंने वन फिफ्थ, तो वन फिफ्थ ऑफ ट्वेंटी कितना होता है फोर, इसको मैंने कितने Profit पे बेचा पच्चीस परसेंट, तो अब सौ रुपया एज्यूम करने का फायदा हुआ, उसका twenty five percent twenty five आएगा, तो यहाँ मैंने कमा लिए सौ रुपये। फिर इन चार आइटम पे कितने कमा लिए सौ, फिर वन फोर्थ, तो वन फोर्थ ऑफ ट्वेंटी होता है पाँच आइटम, उस पर मैं थर्टी रुपीज़ Profit कमा रहा हूँ, है ना, थर्टी रुपीज़ Profit कमा रहा हूँ।
तो ये पाँच आइटम पे थर्टी ईच के हिसाब से कितना Profit कमा लिया, one fifty and the remaining, तो रिमेनिंग कितना, ये चार और पाँच नाइन गए, eleven item at the rate of rupees twenty पर, तो सौ रुपये का बीस परसेंट यानी बीस ही होता है, तो ये दो सौ बीस। तो पूरे ट्रांजैक्शन उसने टोटल Profit की हिंट दी है, तो मेरे भी पूरे टोटल टू ट्वेंटी, सॉरी, दो बीस आइटम का Profit कितना हुआ, फोर सेवेंटी, तो ख़त्म। तो मेरे हिसाब से Profit four seventy as per my assumption, but जो क्वेश्चन के हिसाब से नाइन्टी फोर है, तो मेरे हिसाब से total value of the commodity two thousand, actual में कितना, क्रॉस मल्टीप्लाई करना, चार सौ आंसर मिल गया। मैंने आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से भी बताया, या फिर सीधा देखो ये फोर्टी सेवन का एग्जैक्ट डबल नाइन्टी फोर होता है, मतलब बस एक जीरो को हमने इग्नोर किया, तो यहाँ भी एक जीरो को इग्नोर करो और दो सौ का एग्जैक्ट डबल चार सौ, खेल खत्म। तो this is all about guys about practice. और ये है आपका होमवर्क नंबर टू जो कि सेम टाइप का है, जरूर करना। होमवर्क वन जस्ट थोड़ी देर पहले दिया था। अब ये होमवर्क टू में भी देखो, a dealer sold two third of the item, फिर से यहाँ two third of the item बोला, यानी यहाँ पर भी आपको कुछ तो क्वांटिटी लेनी होगी, फिर उसको आपने बेचा, cost price तो सौ ही ले लेना, फिर एक two third of the item को इतने Profit पे बेचा, बचे हुए को इतने पे बेचा, ओवरऑल कितना, ये सब क्वेश्चन आपको पूछ रहा है। तो find the gain earn by him in the whole transaction. Comment देखूँगा मैं बराबर, पहले तो बताना चमका कि नहीं, और चमका तो इन दोनों होमवर्क के आंसर बताना। टॉप थ्री फोर students जो पहले आंसर देंगे उनका नाम नेक्स्ट लेक्चर में मेंशन करूंगा। गाइस पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, कोई भी क्वेरी है, डाउट है, पूछते रहो, ठीक है। सो हलवा टॉपिक था, एक बार पढ़ लेना, अगर थोड़ा क्लैरिटी आ गया बट कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा तो दूसरी बार भी रिकॉर्डिंग देख लेना, पक्का आ जाएगा। बट ये अप्रोच से करो तो Profit Loss खा जाओगे आप, ठीक है। Thank you so much, bye bye, good day, take care, enjoy.